Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित राजस्थान REET level two SST यानी कि सामाजिक अध्ययन के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार दोस्तों आज मैं आपके लिए देखिए यहाँ पर आप सामाजिक अध्ययन का जो सिलेबस देख रहे हैं, इसमें देखिए भारतीय सभ्यता, संस्कृति एवं समाज, ठीक है, ये जो नया सिलेबस है उसके अंदर देखिए चार टॉपिक दे रखे हैं। सबसे पहले सिंधु घाटी सभ्यता, फिर वैदिक संस्कृति, फिर जैन धर्म एवं बौद्ध धर्म, फिर महाजनपद काल। इन चार टॉपिकों से संबंधित दोस्तों आज मैं आपके लिए टॉप इंपॉर्टेंट प्रश्न है वो लेकर आया हूं। सबसे पहले अपन सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित प्रश्न पढ़ेंगे, फिर उसके बाद में वैदिक संस्कृति, फिर जैन धर्म एवं बौद्ध धर्म, फिर महाजनपद काल के, यानी कि ये एक प्रकार की मैराथन क्लास है, ठीक है। मैं आपको करीबन 10 से 12 क्लासों के अंदर है वो मैराथन क्लासों के अंदर ये सारी चीजें हैं वो मैं आपको करवा दूंगा टॉप इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ में। तो दोस्तों देखिए चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अपन है वो सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में पढ़ेंगे। तो पहला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल कौन सा है? तो सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल है वो दोस्तों इस ऑप्शन के अनुसार 2500 ईसा पूर्व से लेके 1750 ईसा पूर्व तक माना जाता है हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल। अगर ऑप्शन में दोस्तों 2350 आ जाए, 2350 से 1750 ईसा पूर्व आ जाए तो दोस्तों आपको ये भी करना है, ठीक है, दोनों में से एक आएगा तो अपना राइट आंसर इसमें इस प्रश्न के अनुसार बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है। आगे देखिए सेकंड नंबर प्रश्न है, सिंधु घाटी की सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? तो कौन सी सभ्यता के समकालीन नहीं थी सिंधु घाटी सभ्यता? यहाँ पे देखिए मिस्र की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता, चीन की सभ्यता, इन तीनों की सभ्यताओं के समकालीन थी दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता। और यहाँ पे ग्रीक की सभ्यता दे रखी है वो इसके समकालीन नहीं थी। तो अपना राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए तीन नंबर का प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता कहाँ तक विस्तृत थी? तो दोस्तों देखिए सिंधु घाटी सभ्यता है वो बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ साठ वर्ग किलोमीटर में फैली हुई थी। कौन सी सभ्यता? तो दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता, ठीक है। और ये आधुनिक पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, गुजरात, राजस्थान और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में ये फैली हुई थी। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान में सिंधु घाटी सभ्यता है वो फैली हुई थी। तो इसका डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए चार नंबर का प्रश्न है, सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ मिले हैं? तो दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता में जो घोड़े के अवशेष हैं वो कहाँ मिले हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए इसमें सुरकोटदा, लोथल और कालीबंगा, इन तीनों स्थानों पर घोड़े के अवशेष मिले हैं। यहाँ पे वर्णावली इसका देखिए यहाँ पे कहाँ मिले हैं, तो दोस्तों कूट भाषा में इस प्रश्न को बना लेना आप, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सुरकोटदा, लोथल और कालीबंगा, इन तीनों स्थानों पर दोस्तों घोड़े के अवशेष मिले हैं। तो इसका राइट आंसर ए, सी और डी हो जाएगा इसका, ठीक है। ए, सी, डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए पांच नंबर प्रश्न है, सिंधु घाटी स्थल कालीबंगा किस प्रदेश में है? तो दोस्तों कालीबंगा है वो कहां पर है? तो सीधा सा है ये तो दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए। जो कालीबंगा का अर्थ क्या होता है, इसका मतलब होता है काली चूड़ियां। क्या होता है? काली चूड़ियां। अब यहां पे देखिए सीधा सा अपने को पूछा है कि कालीबंगा कहां पर है, तो ये घग्गर नदी के किनारे है, ठीक है, और हनुमानगढ़ जिले में ये स्थित है कालीबंगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजस्थान में है ये। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया गया था? तो दोस्तों किसका प्रयोग किया गया था मुद्राओं के लिए, ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, कौन से कौन से पदार्थ का उपयोग किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सेलखड़ी। सेलखड़ी का उपयोग किया गया था। देखिए हड़प्पा सभ्यता की अधिकांश मुहरें सेलखड़ी की बनी होती थी। ये मुहरें गोल के साथ साथ चौकोर भी होती थी। तो इसका right answer A number option सेलखड़ी। सात नंबर प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? हड़प्पा सभ्यता है ये कौन से युग की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ये कांस्य युग की सभ्यता थी हड़प्पा सभ्यता। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों व्यापार। क्या था? व्यापार। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा व्यापार। आगे देखिए नौ नंबर प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता के निवासी थे। तो दोस्तों हड़प्पा सभ्यता के निवासी हैं वो शहरी थे। कैसे थे? शहरी थे दोस्तों हड़प्पा सभ्यता के निवासी। देखिए हड़प्पा सभ्यता का जो उत्खनन करता है वो कौन है दोस्तों? तो दयाराम साहनी। कौन है? दयाराम साहनी। और दोस्तों इसकी उत्खनन है वो कौन से वर्ष किया गया था? तो दयाराम साहनी ने दोस्तों 1921 में हड़प्पा सभ्यता का उत्खनन किया था रावी नदी के तट पर मोंटे मोगरी पाकिस्तान में, ठीक है। तो आपको यह याद रखना है। तो इसका राइट आंसर ये शहरी सभ्यता थी, तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता के घर किससे बनाए जाते थे? तो सिंधु घाटी सभ्यता के घर है वो किससे बनाए जाते थे? तो वो ईंटों से बनाए जाते थे। किससे बनाए जाते थे? ईंटों से। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कपास। ठीक है, तो इसका में सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, कपास। नेक्स्ट है, निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? तो हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? तो मैंने अभी आपको बताया था दोस्तों 1921 में दयाराम साहनी के द्वारा यह खोज की गई थी। तो इसका राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसका। आगे देखिए तेरह नंबर का प्रश्न है, सिंधु सभ्यता का पतन नगर बंदरगाह कौन सा था? तो दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर बंदरगाह है वो कौन सा था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें लोथल। कौन सा था? लोथल। और लोथल सभ्यता का जो उत्खनन करता है वो कौन थे दोस्तों? तो रंगनाथ राव। याद रखना इसमें रंगनाथ राव, ठीक है, ये लोथल सभ्यता के उत्खनन करता थे, ठीक है। और जो कौन सी नदी के किनारे स्थित था ये लोथल? तो ये भोगवा नदी के किनारे, याद रखना दोस्तों, भोगवा नदी के किनारे लोथल स्थित था, अहमदाबाद गुजरात में, गुजरात में, ठीक है। बंदरगाह था ये डॉकयार्ड। तो इसका right answer B number option सही उत्तर। आगे देखिए, पैमानों की खोज से यह सिद्ध कर दिया कि सिंधु घाटी के लोग माप और तोल से परिचित थे। यह खोज कहाँ पर हुई? पैमानों की खोज ने यह सिद्ध कर दिया है कि सिंधु घाटी के लोग माप और तोल से परिचित थे। यह खोज कहाँ पर हुई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये दोस्तों खोज हुई थी कहाँ पर? तो ये लोथल में हुई थी दोस्तों। कहाँ पर? लोथल में। तो इसका राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें पंद्रह नंबर का प्रश्न है, हड़प्पा कालीन समाज किन वर्गों में विभक्त था? हड़प्पा कालीन समाज है ये कौन कौन से वर्गों में विभक्त था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन कौन से? तो विद्वान, योद्धा, व्यापारी और श्रमिक। विद्वान, योद्धा, व्यापारी और श्रमिक, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या है? तो सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम है वो क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें हड़प्पा सभ्यता। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। मैंने आपको शुरू में ही बताया था हड़प्पा सभ्यता को ही सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से जाना जाता है, ठीक है, और सिंधु घाटी सभ्यता को ही हड़प्पा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो इसका right answer A number option सही उत्तर। सत्रह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्न में से कौन से लक्षण सभ्यता के लोगों का सही चित्रण करता है? तो कौन सा लक्षण है सभ्यता के लोग यानी कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का सही चित्रण करता है? तो इसमें देखिए उनके विशाल महल और मंदिर होते थे, बिल्कुल गलत है, नहीं होते थे। वे देवियों और देवताओं दोनों की पूजा करते थे। देखिए जो सिंधु घाटी सभ्यता है ये मातृसत्तात्मक थी। इसी के साथ साथ दोस्तों देखिए सिंधु घाटी सभ्यता के काल में पशुपतिनाथ, महादेव, लिंग, योनि, वृक्षों व पशुओं की भी पूजा की जाती थी, ठीक है। और यहाँ के जो लोग हैं वो भूत प्रेत, अंधविश्वास व जादू टोना पर भी विश्वास करते थे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों इसमें दो नंबर का ऑप्शन, क्योंकि ये सही है। आगे देखिए, वे युद्ध में घोड़ों द्वारा खींचे जाने वाले रथों का प्रयोग करते थे, ये भी दोस्तों इसमें गलत है। तो इसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही सही है, वो है कूट भाषा में इसका सही उत्तर हो जाएगा ए टू, यानी कि दूसरा नंबर का ही इसमें सही है। आगे देखिए, हड़प्पा सभ्यता की खोज है वो कौन से वर्ष में हुई थी? तो मैंने आपको बताया था दोस्तों 1921 में हुई थी, ठीक है। और किसने की थी? तो दयाराम साहनी ने की थी रावी नदी के किनारे। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, हड़प्पा सभ्यता के बारे में कौन सी उक्ति सही है? तो कौन सी उक्ति इसमें सही है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है, देखिए इन्हों उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया था, ठीक है, उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया था। यहाँ पे देखिए वो इससे ऊपर वाला गाय उनके लिए पवित्र थी, ये गलत हो जाएगा दोस्तों इसमें। देखिए पशुओं वाला कुबड़ सांड, ठीक है, फाख्ता, फाख्ता एक पवित्र पक्षी माना जाता था, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। तो इसमें ये गाय नहीं है, ठीक है, फाख्ता नामक पक्षी ये पवित्र माना जाता था और कुबड़ वाला सांड। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन। यहाँ पे देखिए मैंने आपको बताया था अभी पशुपतिनाथ, महादेव, लिंग, योनि, वृक्षों, पशुओं की पूजा की जाती थी, तो इसमें बिल्कुल सही है सी नंबर का ऑप्शन। बीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए दोस्तों हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति थी, तो कैसी पद्धति थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है उचित समतावादी पद्धति थी, तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। इक्कीस नंबर प्रश्न देखिए, इसमें सिंध का नखलिस्तान बाग हड़प्पा सभ्यता के किस पुरास्थल को कहा गया है? सिंध का नखलिस्तान या बाग हड़प्पा सभ्यता के किस पुरास्थल को कहा गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मोहनजोदड़ो को, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। देखिए मोहनजोदड़ो का उत्खननकर्ता कौन थे? तो राखल दास बनर्जी थे। 1922 में इसकी खोज की गई थी सिंधु नदी के किनारे, ठीक है, लरकाना पाकिस्तान में। तो इसका राइट आंसर वो है बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार का था? हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार का था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है त्रिभुजाकार। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा त्रिभुजाकार। नेक्स्ट है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दे रखी है, सुमेलित करना है। सूची फर्स्ट में स्थल है और सूची सेकंड में नदी है।
ठीक है, देखिए हड़प्पा, हड़प्पा सभ्यता है ये कौन सी नदी के किनारे? तो ये रावी नदी के किनारे। मोहनजोदड़ो है ये दोस्तों सिंधु नदी के किनारे। और मैंने आपको बताया था दोस्तों लोथल, लोथल ये भोगवा नदी के किनारे स्थित है अहमदाबाद गुजरात में। ठीक है, और कालीबंगा है ये घग्गर नदी के किनारे स्थित है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, यानी कि ए नंबर का ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चौबीस नंबर प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए खेतों का साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो दोस्तों हल से जोते गए खेतों का साक्ष्य है वो कहाँ से मिला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कहाँ से? तो वो है कालीबंगा से। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। मैंने आपको बताया था दोस्तों कालीबंगा का जो उत्खनन है वो दोस्तों बीबी लाल और बी के थापर के द्वारा किया गया था और इसकी खोज है वो दोस्तों अमलानंद घोष के द्वारा की गई थी। ठीक है, और ये घग्गर नदी के किनारे स्थित है हनुमानगढ़ में, और इसमें जुते हुए खेत, नक्काशीदार ईंट, अग्निवेदिकाएं, पक्की मिट्टी का हल इसमें मिले हैं। ठीक है, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही पर उत्तर। आगे देखिए, सेंधव सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिला है? सेंधव सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कहाँ से? कालीबंगा से। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। मैंने अभी आपको बताया कि पक्की ईंटों का नक्काशीदार ईंट, ठीक है, यहाँ पे देखिए ईंटों, ईंटों का अलंकरण यानी कि नक्काशीदार ईंट है वो कालीबंगा से मिली थी। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? तो दोस्तों मोहनजोदड़ो है वो कहाँ पर स्थित है? तो ये दोस्तों कहाँ पर स्थित है वर्तमान में? तो ये सिंध में है। ठीक है, और इसकी खोज है वो उत्खनन है वो लरकाना पाकिस्तान में हुई थी। ठीक है, तो इसका बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता में वृहत स्नानागार पाया गया। तो दोस्तों सिंधु सभ्यता में वृहत स्नानागार पाया गया, तो दोस्तों ये कहाँ पर पाया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों मोहनजोदड़ो में। और मोहनजोदड़ो में कौन-कौन से साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? तो देखिए तीन मुख वाले देवता पशुपतिनाथ, नर्तकी की कांस्य मूर्ति, विशाल अन्नागार व विशाल स्नानागार, स्नानागार और सूती वस्त्र, ये मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुए हैं। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सिंधु सभ्यता की मुद्रा में किस देवता के रामतुल्य चित्रांकन मिलता है? सिंधु सभ्यता की मुद्रा में किस देवता के रामतुल्य चित्रांकन मिलता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है आद्य शिव।
ठीक है, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, आद्य शिव। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पाकालीन स्थल गुजरात में था? तो कौन सा हड़प्पाकालीन स्थल गुजरात में था? तो मैंने आपको बताया था दोस्तों, भोगवा नदी के किनारे लोथल, अहमदाबाद, गुजरात में। ये यहाँ पर दोस्तों बंदरगाह भी था, तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, मोहनजोदड़ो को अन्य सॉरी मोहनजोदड़ो को किस एक अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो मोहनजोदड़ो को दोस्तों मर्तकों का टीला भी कहा जाता है, यानी कि मर्तकों का टीला के नाम से भी जाना जाता है मोहनजोदड़ो को। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। इकतीस नंबर प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता का प्रचलित नाम है। हड़प्पा सभ्यता का प्रचलित नाम क्या है? तो सीधा सा है सिंधु सभ्यता। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाए, सॉरी सिंधु घाटी की सभ्यता, सिंधु सभ्यता नहीं, सिंधु घाटी की सभ्यता, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सेंधव स्थलों के उत्खनन से प्राप्त मुहरों पर निम्नलिखित में से किस पशु का सर्वाधिक उत्कीर्ण हुआ है? तो कौन से पशु का सर्वाधिक उत्कीर्ण हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है बैल का। किसका? बैल का। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, बैल। आगे देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है। तो दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता है ये अपने नगर नियोजन के लिए जानी जाती है, अपने नगर नियोजन के लिए जानी जाती है सिंधु घाटी सभ्यता। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सिंधु सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? तो कौन सा स्थान है वो भारत में स्थित है? तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा लोथल, ये अहमदाबाद गुजरात में स्थित है। ठीक है, कौन सी नदी के किनारे? भोगवा नदी के किनारे। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, भारत में खोजा गया सबसे पहले पुराना शहर था। तो सबसे पहले पुराना शहर कौन सा था? तो वो था दोस्तों हड़प्पा। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं। भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं। तो दोस्तों ये कहाँ से मिलते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों हड़प्पा संस्कृति में। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सैंतीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए सिंधु सभ्यता के बारे में कौन सा कथन असत्य है? तो कौन सा कथन है वो इसमें असत्य है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए असत्य कथन कौन सा है? नगरों में नालियों की सुदृढ़ व्यवस्था थी, बिल्कुल थी। व्यापार और वाणिज्य उन्नत दशा में था, बिल्कुल सही है। मातृ देवी की उपासना की जाती थी, बिल्कुल सही है। लोहे से लोग परिचित थे, ये दोस्तों इसमें गलत हो जाएगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दे रखा है, सुमेलित करना है अपने को, ठीक है। देखिए यहाँ पे देखिए सिंधु सभ्यता का जो उत्तरी भाग है वो कौन सा है इनमें से? देखिए सूची सेकंड ईयर ही और सूची फर्स्ट ईयर है, ठीक है। तो यहाँ पे सिंधु सभ्यता का, सिंधु सभ्यता की उत्तरी सीमा है वो मांडा जम्मू, मांडा जम्मू है, ठीक है। और सिंधु सभ्यता की दक्षिणी सीमा है वो दोस्तों दैमाबाद महाराष्ट्र, और सिंधु सभ्यता की पूर्वी सीमा है वो दोस्तों आलमगीर उत्तर प्रदेश, और सिंधु सभ्यता की पश्चिमी सीमा है वो दोस्तों बलूचिस्तान सुतकागेंडर, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है इसमें एक दो तीन चार, यानी कि ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। उनचालीस नंबर प्रश्न है, मांडा किस नदी के किनारे स्थित था? तो दोस्तों मांडा है ये कौन सी नदी के किनारे स्थित था? तो ये चेनाब नदी के किनारे। कौन सी नदी के किनारे? चेनाब। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए चालीस नंबर प्रश्न है, हड़प्पा कालीन स्थल रोपड़ पंजाब किस नदी के किनारे स्थित था? तो दोस्तों ये कौन सी नदी के किनारे स्थित था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये दोस्तों सतलज नदी के किनारे स्थित था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें देखिए इकतालीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए दोस्तों हड़प्पा में एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का पता चलता है। तो किससे पता लगता है ये? तो ये दोस्तों धोलावीरा में ये पता लगता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर धोलावीरा में। आगे देखिए इसमें बयालीस नंबर प्रश्न है, हड़प्पा के मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग हुआ है? तो किस रंग का प्रयोग हुआ है? तो दोस्तों वो है लाल रंग का प्रयोग हुआ है मिट्टी के बर्तनों पर, ठीक है। तो इसका right answer A number option सही उत्तर। नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता निम्नलिखित में से किस युग में पड़ता है? तो दोस्तों सिंधु सभ्यता है वो निम्नलिखित में से कौन से युग में पड़ता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों आद्य ऐतिहासिक काल में, आद्य ऐतिहासिक काल में डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए चौवालीस नंबर प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता की विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल में घरों में कुएं के अवशेष मिले हैं? सिंधु घाटी सभ्यता की विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल में घरों में कुओं के अवशेष मिले हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों मोहनजोदड़ो में। तो इसका right answer D number option बिल्कुल सही उत्तर मोहनजोदड़ो। नेक्स्ट है पैंतालीस नंबर प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता को खोज निकालने के लिए जिन दो भारतीयों का नाम जुड़ा है वो कौन-कौन थे? तो दोस्तों उनका नाम है एक तो दयाराम साहनी और एक राखल दास बनर्जी, ठीक है। ये दोनों नाम आपको याद रखने हैं। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, रंगपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी, रंगपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी तो वो कौन सी थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें सौराष्ट्र में। तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, रंगपुर।
तो दोस्तों रंगपुर है, इसकी खोज उत्खननकर्ता कौन थे? तो रंगनाथ राव, ठीक है, और ये खैरपुर पाकिस्तान, तो इसका सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे। हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे तो कौन थे? वो थे दोस्तों sir John Marshall, sir John Marshall, B number option सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से किस पशु की आकृति जो मुहर पर मिली है जिससे ज्ञात होता है कि सिंधु घाटी एवं मेसोपोटामिया की सभ्यताओं के मध्य व्यापारिक संबंध थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बैल, ठीक है, सी नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा बैल, ठीक है। आगे देखिए इसमें 49 नंबर प्रश्न है, सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे, तो किस पर विश्वास करते थे सिंधु घाटी सभ्यता के लोग? तो दोस्तों मातृ सत्तात्मक यानी कि मातृ शक्ति में विश्वास करते थे, तो इसका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु स्थल समुद्र तट पर स्थित नहीं था? तो कौन सा सिंधु स्थल समुद्र तट पर स्थित नहीं था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कोट दीजी, ठीक है। बाकी बालाकोट, लोथल और सुरकोटड़ा, ठीक है, ये समुद्र तट पर स्थित थे, लेकिन कोट दीजी है ये नहीं था, तो इसका डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है? तो कौन मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है? तो वो है दोस्तों विशाल अन्नागार और धान्य कोठार। तो इसका राइट आंसर इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें बावन नंबर प्रश्न है, हड़प्पा कालीन लोगों ने नगरों में घरों के विन्यास के लिए कौन सी पद्धति अपनाई थी? हड़प्पा कालीन लोगों ने नगरों में घरों के विन्यास के लिए कौन सी पद्धति अपनाई थी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है ग्रिड पद्धति, ग्रिड पद्धति है वो अपनाई थी, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दे रखा है, सुमिलित करना है। सूची फर्स्ट में प्राचीन स्थल है और सूची सेकंड में पुरातत्वीय अवशेष हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे लोथल, ठीक है, लोथल में देखिए यहाँ पे गोदीबाड़ा, कालीबंगा में दोस्तों यहाँ पे जुता हुआ खेत, धोलावीरा के धोलावीरा में दोस्तों देखिए वो है हड़प्पाई लिपि के बड़े आकार और बनवाली के अंदर पक्की मिट्टी की बनी हुई हल प्रतिकृति, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों इसमें दो एक चार तीन, दो एक चार तीन इसका राइट आंसर, दो एक चार तीन, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, निम्नलिखित पशुओं में से किस एक का हड़प्पा सभ्यता में पाई मुहरों और टेराकोटा कलाकृतियों में निरूपण अंकन नहीं हुआ था? निम्नलिखित पशुओं में से किस एक का हड़प्पा सभ्यता में पाई मुहरों और टेराकोटा कलाकृतियों में निरूपण अंकन नहीं हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों शेर। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, हड़प्पावासी किस धातु से परिचित नहीं थे? हड़प्पावासी कौन सी धातु से परिचित नहीं थे? तो दोस्तों सोना, चांदी, तांबा, कांसा, टिन, सीसा, इन तीन, इन सभी से दोस्तों परिचित थे, लेकिन लोहे से परिचित नहीं थे। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस हड़प्पाकालीन स्थल से युगल समाधान का साक्ष्य मिला है? तो युगल समाधान का साक्ष्य है ये दोस्तों लोथल से मिला है, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, कपास का उत्पादन सर्वप्रथम सिंधु क्षेत्र में हुआ, जिसे ग्रीक या यूनान के लोग के नाम से पुकारा जाता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सिंडन, ठीक है, सिंडन नाम से पुकारा जाता है, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, हड़प्पा के काल का तांबे का रथ किस स्थान से प्राप्त हुआ है? हड़प्पा काल के यानी कि हड़प्पा के काल का तांबे का रथ है वो किस स्थान से प्राप्त हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है देमावाद, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, हड़प्पावासी किन किन धातुओं का आयात करते थे? तो हड़प्पावासी किन किन धातुओं का आयात करते थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है चांदी, टिन और सोना, इन तीनों का आयात करते थे। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, हड़प्पावासी लाजवर्द भवन निर्माण की सामग्री का आयात कहाँ से करते थे? तो कहाँ से करते थे? तो ये करते थे दोस्तों हिंदू कुश क्षेत्र के बदचका से, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों ये मैंने आज आपको देखिए सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित प्रश्न तो करवा दिए हैं, ठीक है। अब अपन है वो वैदिक संस्कृति के बारे में है, वो टॉप इंपोर्टेंट प्रश्न है, वो पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वैदिक संस्कृति से संबंधित पहला प्रश्न। पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक संस्कृति का काल किसे माना जाता है? तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं वैदिक सभ्यता। देखिए वैदिक सभ्यता को ही आर्य सभ्यता कहा जाता है, क्योंकि इस सभ्यता का विकास आर्य जाति के लोगों द्वारा किया गया था, ठीक है, जो कि आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। देखिए आर्य है वो आर्य सभ्यता है वो ग्रामीण सभ्यता थी। क्या थी? ग्रामीण सभ्यता। अब आप देखिए यहाँ पे पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक संस्कृति का काल किसे माना जाता है? तो वो है 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व तक पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक संस्कृति का काल माना जाता है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसका। आगे देखिए दोस्तों, इसमें सेकंड नंबर प्रश्न है, उत्तर वैदिक संस्कृति का काल किसे माना जाता है? उत्तर वैदिक काल उत्तर वैदिक संस्कृति का काल है वो किसे माना जाता है? तो वो माना जाता है दोस्तों 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक, 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक ये दोस्तों उत्तर वैदिक संस्कृति का काल माना जाता है। याद रखना एन, इसमें बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें सेकंड नंबर प्रश्न है, आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ये, ये इसका शाब्दिक अर्थ है श्रेष्ठ या कुलीन, श्रेष्ठ या कुलीन। तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, श्रेष्ठ या कुलीन। नेक्स्ट, प्रारंभिक आर्यों के बारे में निम्न कथनों में से कौन सा सही नहीं है? तो कौन सा इसमें सही नहीं है आर्यों के बारे में है, ठीक है। देखिए वे संस्कृत बोलते थे, बिल्कुल सही है। वे घुड़सवारी किया करते थे, ये भी इसमें सही है। वे कई झुंडों में भारत पहुंचे थे, तो दोस्तों ये भी बिल्कुल सही है। खैबर दर्रे के जरिए ये दोस्तों इन्होंने भारत में प्रवेश किया था, यानी कि हिंदू कुश पहाड़ में से इन्होंने दोस्तों रास्ता निकाल के और भारत में प्रवेश किया था, ये भी दोस्तों इसमें बिल्कुल सही है। चौथा है इसमें वे मुख्यतः नगरों में निवास करते थे, तो मैंने आपको शुरू में ही बता दिया था कि देखिए आर्य सभ्यता है वो ग्रामीण सभ्यता थी, तो यहाँ पे नगरों में नहीं, यहाँ पे ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करते थे। तो अपना राइट आंसर इसमें डी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि ये सही नहीं है। आगे देखिए पांच नंबर का प्रश्न है, इनमें से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? तो कौन सी फसल का ज्ञान है वो वैदिक काल के लोगों को नहीं था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए जौ, गेहूं और चावल, इन तीनों का, इन तीनों का दोस्तों ज्ञान था, लेकिन यहाँ पे तंबाकू दे रखा है, तंबाकू का ज्ञान है वो नहीं था, ठीक है। वैदिक काल के लोगों को तंबाकू का ज्ञान नहीं था, तो इसका राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों इसमें सिक्स नंबर प्रश्न है, उत्तर वैदिक काल के वेद विरोधी और ब्राह्मण विरोधी धार्मिक अध्यापकों को किस नाम से जाना जाता था? उत्तर वैदिक काल के वेद विरोधी और ब्राह्मण विरोधी धार्मिक अध्यापकों को किस नाम से जाना जाता था? तो दोस्तों किस नाम से? तो श्रमण के नाम से जान, जाना जाता था। किस नाम से? श्रमण के नाम से, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें बी नंबर का ऑप्शन है, वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें सात नंबर का प्रश्न है, वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग है। वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग है वो कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा? तो वो है शुल्ब सूत्र। कौन सा? शुल्ब सूत्र है, ये वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग है। तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आठ नंबर प्रश्न है, किस वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, किस वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ऋग्वेद। किसमें? ऋग्वेद में दोस्तों यह सूचना है ये दी गई है। ऋग्वेद के बारे में आपको थोड़ा बता देता हूं। देखिए दोस्तों, इसमें वेद है वो चार प्रकार के थे, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, ठीक है। जिसमें से ऋग्वेद में दस मंडल, कितने? दस मंडल, एक हजार अट्ठाईस इसमें क्या थे? श्लोक थे। कितने श्लोक? और एक हजार, एक हजार अट्ठाईस श्लोक में से एक हजार सत्रह है वो क्या थे? सूक्त। और दोस्तों ग्यारह है वो क्या थे? तो वाला खिल्ले, वाला खिल्ले, ठीक है। तो टोटल एक हजार अट्ठाईस श्लोक हो गए। और इसमें लगभग दस हजार छह सौ मंत्र थे। क्या थे इसमें? दस हजार छह सौ मंत्र थे। ये भी आपको इसमें याद रखना है। ऋग्वेद इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से उत्तर वैदिक काल में लिखे गए ग्रंथों का सही क्रम कौन सा है? निम्नलिखित में से उत्तर वैदिक काल में लिखे गए ग्रंथों का सही क्रम कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है वेद, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद। वेद, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद, याद रखना इसका राइट आंसर ये क्रम है, ये पूछ सकता है आपको। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। सबसे पहले वेद, फिर उसके बाद में दोस्तों वेद खत्म होते ही देखिए ब्राह्मण, ठीक है, और ब्राह्मण के बाद में दोस्तों आरण्यक जिसका अर्थ होता है जंगल, ठीक है, और फिर उसके बाद में उपनिषद, ये भी आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। तो इसका ए नंबर ऑप्शन बहुत ही राइट आंसर हो जाएगा। और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है वैदिक साहित्य के लिए, ये सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। आगे देखिए दस नंबर प्रश्न है, वेदों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों मैंने आपको बताया था वेदों की संख्या कितनी है, चार, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, ठीक है। आगे देखिए ग्यारह नंबर का प्रश्न है, कौन से तीन वेद संयुक्त रूप से त्रयी और वेद त्रयी कहलाते हैं? कौन से वेद संयुक्त रूप से त्रयी और वेद त्रयी कहलाते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद। ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद, यानी कि शुरुआत के जो तीन वेद हैं वो दोस्तों त्रयी या वेद त्रयी कहलाते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा देखिए इसमें ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बारह नंबर का प्रश्न है, भारत के राज चिन्ह में प्रयुक्त होने वाले शब्द सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिए गए हैं? देखिए मैंने आपको बताया था वैदिक साहित्य में चार नाम याद करने को बोला था मैंने आपको, वेद, ब्राह्मण, अरण्यक और उपनिषद। सबके लास्ट वाला कौन सा है? उपनिषद, ठीक है। और दोस्तों भारत का जो सूत्र वाक्य है सत्यमेव जयते, वो दोस्तों उपनिषद यानी कि मुंडकोपनिषद से लिया गया है। कहाँ से? तो मुंडकोपनिषद से लिया गया है ये सत्यमेव जयते शब्द। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे देखिए इसमें ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, वो है इसमें देखिए आर्यों का जो मुख्य व्यवसाय था वो पशुपालन एवं कृषि था, ठीक है, पशुपालन एवं कृषि था। लेकिन अपन है वो पशुपालन को विशेष महत्व देंगे क्योंकि पशुपालन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। वैसे तो कृषि भी करते थे लेकिन कृषि का इसमें कम उल्लेख है, पशुपालन का ज़्यादा उल्लेख है, ठीक है। तो इसमें बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है चौदह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ कहा जाता है। तो भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ है वो किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है दोस्तों सामवेद को। किसको कहा जाता है? सामवेद को। देखिए इसमें साम का अर्थ होता है, साम वेद है ना, साम, साम का अर्थ होता है दोस्तों गान। क्या होता है? गान। इसकी ऋचाओं का गान ज्ञान करने यानी कि इसकी ऋचाओं का गान करने वाले ब्राह्मण को उद्गात्र कहते थे, ठीक है। सामवेद में कुल, सामवेद में कुल है पंद्रह सौ उनचास ऋचाएं हैं। वेदों में सामवेद को भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। तो इसमें डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, प्रथम विधि निर्माता कौन है? प्रथम विधि निर्माता कौन है? तो दोस्तों वो थे मनु। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, मनु। सोलह नंबर का प्रश्न है, कृष्ण भक्ति का प्रथम और प्रधान ग्रंथ है। कृष्ण भक्ति का प्रथम और प्रधान ग्रंथ है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों श्रीमद् भगवत गीता। श्रीमद् भगवत गीता ये दोस्तों कृष्ण भक्ति का प्रथम और प्रधान ग्रंथ है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें सत्रह नंबर का प्रश्न है, ऋग्वेद में संपत्ति का प्रमुख स्रोत क्या है? ऋग्वेद में संपत्ति का प्रमुख स्रोत है वो क्या है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों इसमें देखिए गोधन। गोधन है ये संपत्ति का प्रमुख रूप से स्रोत है गोधन। तो इसका राइट आंसर वो है इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, देखिए एक चीज मैं आपको और बता दूं, देखिए ऋग्वेद में दसवें मंडल में पुरुष सूक्त का जिक्र आता है, जिसमें चार वर्णों ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैद्य और वैश्य और शूद्र का उल्लेख है। ये चार वर्ण आपको याद रखने हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। ठीक है, दसवें मंडल में आते हैं ये और ऋग्वेद में आते हैं। ठीक है, आगे देखिए इसमें अट्ठारह नंबर प्रश्न इसी से संबंधित है। देखिए ऋग्वेद के किस मंडल में शूद्र का उल्लेख पहली बार मिलता है? तो शूद्र का उल्लेख मैंने अभी आपको बताया था दोस्तों, ऋग्वेद में चार वर्णों का उल्लेख मिलता है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। देखिए यहाँ पे शूद्र से संबंधित प्रश्न पूछा गया है, तो ये कौन से मंडल में है? तो ये दसवें मंडल में है, तो इसका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए उन्नीस नंबर प्रश्न है, पुराणों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों पुराणों की संख्या है वो कितनी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, पुराण है वो कितने हैं? तो वो है अट्ठारह पुराण है। कितने हैं? अट्ठारह पुराण है। तो इसका right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर अठारह पुराण। नेक्स्ट आगे देखिए, वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण इनमें से किसकी उपासना था? वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण इनमें से किसकी उपासना था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है प्रकृति के। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों इसमें 21 नंबर प्रश्न है, किस देवता के लिए ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का प्रयोग हुआ है? तो ऋग्वेद में जो पुरंदर शब्द का प्रयोग हुआ है वो दोस्तों किसके लिए हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इंद्र के लिए पुरंदर शब्द का है वो इसमें प्रयोग हुआ है। तो इसका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 22 नंबर प्रश्न है, शुल्व सूत्र किस विषय से संबंधित पुस्तक है? शुल्व सूत्र किस विषय से संबंधित पुस्तक है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों ज्यामिति। ज्यामिति से संबंधित पुस्तक है शुल्व सूत्र। ठीक है, तो इसका right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, अस्तोमा सदगमय कहाँ से लिया गया है? तो दोस्तों अस्तोमा सदगमय ये कहाँ से लिया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ये ऋग्वेद से लिया गया है अस्तोमा सदगमय। ठीक है, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर A number option right answer. Next question है, आर्य भारत में बाहर से आए और सर्वप्रथम बसे थे।
आर्य है वो भारत भारत में बाहर से आए और सर्वप्रथम है वो कहाँ पर बसे थे? तो ये बसे थे दोस्तों पंजाब में। कहाँ पर बसे थे? पंजाब में सर्वप्रथम ये बसे थे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए दोस्तों, इसमें सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दी गई है, सुमेलित करना है। सूची फर्स्ट में वेद है और सूची सेकंड में यज्ञ करता है, यानी कि कौन से वेद के यज्ञकर्ता कौन थे वो अपने को इसमें पता होना चाहिए। देखिए दोस्तों, इसमें देखिए ऋग्वेद, ऋग्वेद के यज्ञकर्ता है वो कौन थे? तो वो थे दोस्तों इसमें कौन? हिता या होत्र, क्या है? हिता या होत्री, ठीक है। यजुर्वेद के थे दोस्तों अर्धव्यु, अर्धव्यु, ठीक है। और सामवेद के थे दोस्तों उद्गाता यानी कि उद्गात्र, ठीक है। और अथर्ववेद के थे दोस्तों ब्रह्मा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों इसमें एक दो तीन चार, यानी कि इसमें सारे के सारे है वो सही सुमेलित किए गए हैं। तो इसका बिल्कुल सही उत्तर ए नंबर का ऑप्शन है, वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। छब्बीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए वेदों को अपौरुषेय क्यों कहा गया है? वेदों को अपौरुषेय क्यों कहा गया है? क्यों कहा गया है दोस्तों? तो वो है क्योंकि वेदों की रचना देवताओं देवताओं द्वारा की गई है। क्योंकि वेदों की रचना है वो देवताओं द्वारा की गई है, ठीक है, इसलिए अपौरुषेय कहा गया है वेदों को। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है सत्ताईस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक हैं। तो वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक हैं वो कौन है? तो वे हैं दोस्तों इसमें कौन? तो महर्षि कणाद, ठीक है। तो इसमें वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक हैं। तो देखिए उल्लूक, पूरा नाम है उल्लूक कणाद, ठीक है, कणाद। तो बात एक ही है, उल्लूक कणाद बोल दो या उल्ला उल्लूक कणाद बोल दो, ठीक है, कणाद। तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए सांख्य दर्शन के प्रवर्तक थे कपिल, योग दर्शन के प्रवर्तक थे पतंजलि और न्याय दर्शन के प्रवर्तक थे गौतम, पूर्व मीमांसा के प्रवर्तक थे जैमिनी और उत्तर मीमांसा के प्रवर्तक थे बादरायण, ठीक है। तो इसका right answer B number option सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है मीमांसा या पूर्व मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक हैं। मीमांसा या पूर्व मीमांसा के प्रवर्तक कौन है? तो मैंने अभी आपको बताया था जैमिनी, ठीक है। तो इसका right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है वेदांत या उत्तर मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक हैं? तो मैंने आपको बताया था बदरायण, ठीक है। उत्तर मीमांसा के प्रवर्तक कौन है? तो वो है बदरायण। तो इसका बिल्कुल सही उत्तर क्या हो जाएगा? बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम में परिवर्तित है? तो दोस्तों ऋग्वेद का कौन सा मंडल है ये सोम में पूर्णतः, सोम को पूर्णतः समर्पित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें दोस्तों नोवा मंडल। नोवा मंडल है ये पूर्णतः सोम को समर्पित है। तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए इकतीस नंबर प्रश्न, प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध दासराज युद्ध किस तट पर लड़ा गया था? तो दोस्तों देखिए ऋग्वेद में दासराज्ञ युद्ध का वर्णन आया है, जिसमें भरतजन के स्वामी सुदास ने रावी नदी के तट पर दस राजाओं के संघ को हराया था। ठीक है, यह आपको इसमें याद रखना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो वो है दोस्तों इसमें वो है परुष्णी। ठीक है, परुष्णी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें परुष्णी। ये अब देखिए यहाँ पे परुष्णी नाम दे रखा है, डी नंबर का ऑप्शन परुष्णी दे रखा है। अब आपने को तो मैंने अभी रावी नाम बताया था, ठीक है, तो रावी नदी का जो प्राचीन नाम था वो था दोस्तों परुष्णी। ठीक है, याद रखना परुष्णी। ठीक है, और दोस्तों सिंधु का जो अभी आप जो सिंध है, सिंध का प्राचीन नाम था सिंधु। ठीक है, और दोस्तों गंडक, गंडक का जो प्राचीन नाम था वो था दोस्तों सदानीरा। ठीक है, और व्यास का प्राचीन नाम था दोस्तों विपाशा, और झेलम का प्राचीन नाम था दोस्तों विस्तता। ठीक है, और सतलज का प्राचीन नाम था शत्रुदी। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। तो परुष्णी है ये रावी नदी का प्राचीन नाम है और रावी नदी के तट पर यह लड़ा गया था ये युद्ध। तो इसका राइट आंसर परुष्णी या रावी आप कुछ भी बोल सकते हैं, डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर क्या है? तो दोस्तों धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर है वो क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें एक बटा छः। क्या थी? एक बटा छः। तो इसका right answer C number option सही उत्तर। नेक्स्ट है, 800 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व का काल किस युग से जुड़ा है? 800 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व का काल किस युग से जुड़ा है? तो ये जुड़ा है दोस्तों कौन से युग से? तो ब्राह्मण युग से जुड़ा हुआ है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए चौंतीस नंबर प्रश्न है, किस काल में देखिए इसमें चौंतीस नंबर प्रश्न है, किस काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उदित हुई है? किस काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उदित हुई है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों धर्मशास्त्र के काल में, धर्मशास्त्र के काल में। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, एशिया माइनर स्थित बोगाज कोई का महत्व इसलिए है कि, एशिया माइनर स्थित बोगाज कोई का महत्व इसलिए है कि वहां जो अभिलेख प्राप्त हुए हैं उनमें से चार वैदिक देवताओं इंद्र, वरुण, मित्र, नास्त्य का उल्लेख मिलता है। ठीक है, ये बोगाज कोई है, ये क्या है? तो दोस्तों ये एक अभिलेख है, यहां से एक अभिलेख मिला है। ठीक है, और उस अभिलेख से दोस्तों अपने को इंद्र, वरुण, मित्र, नास-, नास्त्य इसका उल्लेख मिलता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा पहला नंबर का ऑप्शन। आगे देखिए दोस्तों, इसमें छत्तीस नंबर प्रश्न है, गायत्री मंत्र देवी सवितृ को संबोधित गायत्री मंत्र किस पुस्तक में मिलता है? तो दोस्तों गायत्री मंत्र है ये किस वेद में या वेद में मिलता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये है दोस्तों इसमें ऋग्वेद में। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, न्याय दर्शन को प्रचारित किया था। तो दोस्तों न्याय दर्शन को प्रचारित है वो किसने किया था? देखिए न्याय दर्शन के प्रवर्तक हैं वो कौन थे? तो गौतम। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है इसमें गौतम, बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, प्राचीन भारत में निष्क से जाने जाते थे। तो प्राचीन भारत में निष्क है वो किसको बोलते थे? तो ये बोलते थे दोस्तों स्वर्ण आभूषण को, स्वर्ण आभूषण को निष्क बोलते थे। क्या बोलते थे? निष्क। तो इसका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। ठीक है, देखिए व्यापार हेतु वस्तु विनिमय प्रणाली प्रचलित थी। विनिमय के माध्यम के रूप में निष्क का भी उल्लेख मिलता है। तो निष्क का मतलब होता है कि स्वर्ण आभूषण का भी उल्लेख है मिलता है। A number option right answer. Next है, योग दर्शन के प्रतिपादक हैं। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था योग दर्शन के प्रवर्तक हैं पतंजलि। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन हो जाएगा पतंजलि। नेक्स्ट है, आगे देखिए, उपनिषद पुस्तकें हैं, उपनिषद पुस्तकें हैं, तो ये किस पर आधारित है? तो ये किस पर आधारित है? तो ये दर्शन पर आधारित है। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें डी नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट है, इकतालीस नंबर प्रश्न है। इसमें देखिए दोस्तों सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दे रखा है, सुमेलित करना है। सूची फर्स्ट में वेद दे रखे हैं और सूची सेकंड में क्या हुआ है वो अपने को इसमें बताना है। देखिए दोस्तों इसमें ऋग्वेद, ऋग्वेद में दोस्तों अपने को स्रोत एवं प्रार्थनाएं की जानकारी मिलती है, स्रोत एवं प्रार्थनाओं की जानकारी मिलती है ऋग्वेद में। देखिए यजुर्वेद में दोस्तों स्रोत एवं कर्मकांड की जानकारी मिलती है, स्रोत एवं कर्मकांड की जानकारी मिलती है। और दोस्तों सामवेद, सामवेद में देखिए संगीत में का स्रोत मिलता है, संगीत में स्रोत, ठीक है, संगीत से संबंधित है सामवेद, ठीक है। अथर्ववेद है ये दोस्तों तंत्र मंत्र एवं वैशीकरण से संबंधित है, तंत्र मंत्र एवं वैशीकरण से संबंधित है, यानी कि जादू टोना से संबंधित है, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चार दो एक तीन, चार दो एक तीन, यानी कि इस प्रश्न का right answer A number option right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी है। आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी है तो वो कौन सी है? तो वो है सिंधु, ठीक है। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, उपनिषद काल के राजा अश्वपति शासक थे। उपनिषद काल के राजा अश्वपति शासक थे, तो दोस्तों ये कहाँ के शासक थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये केकई के शासक थे, केकई के, ठीक है। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें चौवालीस नंबर प्रश्न है, आध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद में प्राप्त होता है? देखिए यम तथा नचिकेता के मध्य प्रसिद्ध संवाद की और कठोपनिषद में वर्णित वर्णित मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें कठोपनिषद। आध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद में प्राप्त होता है? तो वो है कठोपनिषद में। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें पैंतालीस नंबर प्रश्न, वैदिक नदी कुंभा, जिसका प्राचीन नाम दोस्तों काबुल, वैदिक नदी कुंभा का स्थान कहाँ निर्धारित होना चाहिए? तो कहाँ निर्धारित होना चाहिए? तो दोस्तों ये अफगानिस्तान में निर्धारित होना चाहिए, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली है। तो कपिल मुनि ने दोस्तों सांख्य दर्शन दिया था। क्या दिया था? सांख्य दर्शन। तो इसका right answer B number option सही उत्तर सांख्य दर्शन। नेक्स्ट है सैंतालीस नंबर प्रश्न है, भारत के किस स्थल की खुदाई से लोहे धातु के प्रचलन के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं? भारत के किस स्थल की खुदाई से लोहे धातु के प्रचलन के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें अंतरजी खेड़ा। अंतरजी खेड़ा से दोस्तों लोह धातु के प्रचलन के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं। तो इसका बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। 48 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? तो किसका संकलन है वो ऋग पर, ऋग्वेद पर आधारित है, तो वो है दोस्तों सामवेद का। ठीक है, सामवेद का संकलन है वो ऋग्वेद पर आधारित है। तो इसका right answer B number option. Next है, निम्नलिखित में से कौन प्रस्थानत्रयी में शामिल नहीं है? तो कौन प्रस्थानत्रयी में शामिल नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है भागवत। भागवत है ये प्रस्थानत्रयी में शामिल नहीं है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट, कर्म का सिद्धांत संबंधित है। तो दोस्तों कर्म का जो सिद्धांत है ये किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है दोस्तों किससे? तो मीमांसा से संबंधित है। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, मीमांसा। नेक्स्ट है इक्यावन नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए। सूची फर्स्ट में वेद और सूची सेकंड में उसमें क्या दिया गया है वो अपने को बताना है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छा प्रश्न है। देखिए अथर्ववेद में, अथर्ववेद है ये दोस्तों औषधियों से संबंधित है। किससे संबंधित है? औषधियों से संबंधित है अथर्ववेद। ठीक है, यानी कि रोग निवारण से संबंधित। और ऋग्वेद है ये दोस्तों किससे संबंधित है? तो ये ईश्वर महिमा से संबंधित है। यजुर्वेद है ये दोस्तों बलिदान विधि से संबंधित है। और सामवेद है ये दोस्तों संगीत से संबंधित है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर तीन एक दो चार, तीन एक दो चार यानी कि ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, चरक संहिता नामक पुस्तक किस विषय से संबंधित है? चरक संहिता नामक पुस्तक है ये किस विषय से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सी विषय से? तो ये चिकित्सा से संबंधित ये पुस्तक है चरक संहिता। सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है तिरपन नंबर प्रश्न है, यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता चलता है। यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता चलता है तो ये पता चलता है दोस्तों किसमें? तो ये है यजुर्वेद में ये पता चलता है यज्ञ संबंधी विधि विधानों का। ठीक है, यजुर्वेद में। तो इसका बिल्कुल सही उत्तर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए इसमें वैदिक युगीन सभा, वैदिक युगीन सभा ये दोस्तों मंत्री परिषद थी। क्या थी? मंत्री परिषद थी वैदिक युगीन सभा। सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, वैदिक युग में प्रचलित लोकप्रिय शासन प्रणाली थी, वैदिक युग में प्रचलित लोकप्रिय शासन प्रणाली थी तो वो कौन सी थी? तो वो थी दोस्तों इसमें गणतंत्र। कौन सी थी? गणतंत्र। तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? सबसे प्राचीन वेद वो है दोस्तों ऋग्वेद, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय दर्शन का, सॉरी, कौन भारतीय दर्शन की आरंभिक विचारधारा है? कौन भारतीय दर्शन की आरंभिक विचारधारा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सांख्य। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सांख्य। ठीक है, आगे देखिए, सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा एवं वेदांत, इन छह भिन्न भारतीय दर्शनों की स्पष्ट रूप से अभिव्यक्ति हुई है। तो इन छह दर्शनों की जो स्पष्ट रूप से अभिव्यक्ति हुई है ये दोस्तों वैदिक युग में हुई है, जिसको अपन षड दर्शन के नाम से जानते हैं। तो वैदिक युग में इसका right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट 59 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से वह दस्तकारी, निम्नलिखित में से वह दस्तकारी कौन सी है जो आय द्वारा व्यवहार में नहीं लाई गई थी? वह दस्तकारी कौन सी है जो आय द्वारा व्यवहार में नहीं लाई गई थी? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों इसमें लुहार, यानी कि लुहारगिरी। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। सूची फर्स्ट में उपवेद और सूची सेकंड में संबंधित वेद दिए गए हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए दोस्तों बहुत ही अच्छा प्रश्न है। आयुर्वेद, आयुर्वेद ये दोस्तों ऋग्वेद का उपवेद है। धनु, धनुर्वेद, धनुर्वेद है ये दोस्तों यजुर्वेद का उपवेद है। और गंधर्ववेद ये दोस्तों सामवेद का उपवेद है। और शिल्पवेद यानी कि अर्थशास्त्र ये अथर्ववेद से संबंधित है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक दो तीन चार, यानी कि ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों अपन ने वैदिक संस्कृति से संबंधित है ये प्रश्न है वो पढ़ लिए हैं। अब अपन जैन धर्म एवं बौद्ध धर्म से संबंधित है वो टॉप इंपॉर्टेंट प्रश्न है वो पढ़ेंगे। तो देखिए जैन धर्म एवं बौद्ध धर्म से संबंधित पहला प्रश्न, जैन परंपरा के अनुसार जैन धर्म में कुल कितने तीर्थकर हुए हैं? तो यहाँ पे देखिए जैन धर्म में कुल कितने तीर्थकर हुए हैं? तो देखिए जैन धर्म का संस्थापक माना जाता है वो है ऋषभदेव। कौन माना जाता है? ऋषभदेव माना जाता है, जो कि पहले जैन तीर्थकर थे। जैन धर्म में कुल 24 तीर्थकर हुए हैं, जिसमें से पार्श्वनाथ है वो तेईसवें थे और महावीर स्वामी है ये चौबीसवें थे। महावीर स्वामी को जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक माना जाता है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें त्रिपिटक धर्म ग्रंथ है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए त्रिपिटक जो धर्म ग्रंथ है ये किसका ग्रंथ है, ये ये अपने को इसमें बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने है, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है इसमें दोस्तों ये बौद्ध धर्म का ग्रंथ है। किसका ग्रंथ है? बौद्ध धर्म का, ठीक है। कौन कौन से पिटक हैं? तो देखिए मैं आपको बता देता हूं, विनय पिटक, ठीक है, बौद्ध धर्म के तीन पिटक हैं, वो कौन कौन से हैं? विनय पिटक, सुत्त पिटक, तो यहाँ पे सुत्त पिटक है, ठीक है, सुत्त पिटक है, और तीसरा है दोस्तों अभिधम्म पिटक। कौन सा है? अभिधम्म पिटक। ये तीन पिटक हैं बौद्ध धर्म के, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है। आगे देखिए तीन नंबर का प्रश्न, इसमें देखिए बौद्ध ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर महापरिनिर्वाण प्राप्त किया था? यानी कि भगवान बुद्ध की जो मृत्यु है वो दोस्तों कहाँ पर हुई थी, यानी कि महापरिनिर्वाण जिसको अपन बोलते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कुशीनगर या कुशीनारा में, कुशीनारा या कुशीनगर में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों इसमें चार नंबर का प्रश्न है, किस शासक ने बौद्धों के लिए विख्यात विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना है वो बौद्धों के लिए किसने की थी? तो वो की थी दोस्तों धर्मपाल ने। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, धर्मपाल, ठीक है। आगे देखिए इसमें पांच नंबर का प्रश्न है, किसके द्वारा तृतीय बौद्ध संगीति को संरक्षण प्रदान किया गया? तो दोस्तों मैंने आपको कल भी आपको बताया था कि जो बौद्ध संगीति है वो चार बौद्ध संगीति हुई थी, ठीक है, और किस किस के शासनकाल में हुई थी? तो दोस्तों मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी, अका अक, ए का ए क, यानी कि पहली बौद्ध संगीति हुई थी दोस्तों अजातशत्रु के समय, दूसरी बौद्ध संगीति हुई थी काका मतलब काला शोक के समय, और तीसरी बौद्ध संगीति हुई थी एका मतलब अशोक, और चौथा नंबर, चौथी नंबर की जो बौद्ध संगीति है क यानी कि कनिष्क के समय ये चौथी बौद्ध संगीति हुई थी। तो यहाँ पे तृतीय बौद्ध संगीति का पूछा गया है, तीसरे नंबर पे क्या आ रहा है? ए, ए का मतलब क्या हो जाएगा? अशोक। तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। सिक्स नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए बौद्ध ग्रंथों या सॉरी बौद्ध ग्रंथ पिटकों की रचना निम्नलिखित में से किस भाषा में की गई थी? अब यहाँ पे देखिए जो बौद्ध धर्म में जो पिटक हैं, विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक, ये कौन सी भाषा के अंदर है, ये अपने को बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें दोस्तों कौन सी भाषा में, तो ये पाली भाषा में है। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सात नंबर प्रश्न है, किसके शासनकाल में नेपाल में बौद्ध धर्म का गमन हुआ था? किसके शासनकाल में नेपाल में बौद्ध धर्म का गमन हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अशोक के समय। अशोक के समय नेपाल में बौद्ध धर्म का गमन हुआ था। तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अशोक ने अपने पुत्र और पुत्री दोनों को भेजा था दोस्तों, कहाँ पर?
तो नेपाल में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। और क्या क्या नाम था? तो दोस्तों महेंद्र और सॉरी ये तो वहाँ पे श्रीलंका में भेजा था, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बौद्ध धर्म का गमन हुआ था अशोक के समय नेपाल में और श्रीलंका में भेजा था दोस्तों, ठीक है, अपने पुत्र महेंद्र और संघमित्रा को, अपनी पुत्री थी जिसका नाम था संघमित्रा, इन दोनों को बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए श्रीलंका भेजा था, ठीक है। तो यहाँ पे इस प्रश्न का right answer B number option हो जाएगा। आगे देखिए आठ नंबर का प्रश्न है, सांची क्यों विख्यात है? सांची है ये क्यों विख्यात है? तो दोस्तों यहाँ देखिए सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप है, सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप है सांची में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, महावीर का जन्म किस क्षत्रिय गोत्र में हुआ था? महावीर का जन्म है ये कौन से क्षत्रिय गोत्र में हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें इसका बिल्कुल सही उत्तर। देखिए महावीर स्वामी का जो जन्म है वो वैशाली के निकट कुंडग्राम में पाँच सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ था, ठीक है। और इनके पिता का नाम था सिद्धार्थ और माता का नाम था त्रिशला, ठीक है। ये आपको इसमें याद रखना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है जात्रिक, जांत्रिक, ठीक है, जांत्रिक क्षत्रिय गोत्र में हुआ था इनका जन्म। तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए महावीर की माता का नाम क्या था? तो दोस्तों महावीर की माता का नाम क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है त्रिशला। क्या नाम था? त्रिशला। तो इसका right answer C number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। पिता का नाम मैंने अभी आपको बताया, माता और पिता का नाम, पिता का नाम था सिद्धार्थ और माता का नाम त्रिशला। आगे देखिए गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किए जाने वाला अंतिम व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन था? यानी कि गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किए जाने वाला अंतिम व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन सा था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सुभद्र। कौन था? सुभद्र व्यक्ति, ठीक है। तो इसका राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए प्राचीनतम विश्वविद्यालय कौन था? यानी कि प्राचीनतम विश्वविद्यालय है वो कौन सा था? तो इसका राइट आंसर है वो नालंदा। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, नालंदा। नेक्स्ट है किस भाषा में, सॉरी, किस भाषा का ज्यादा प्रयोग बौद्धवाद के प्रचार के लिए किया गया था? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए कौन सी भाषा का सबसे ज्यादा बार प्रयोग बौद्धवाद के प्रचार के लिए किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है पाली भाषा में। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए महावीर की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो दोस्तों महावीर स्वामी की जो मृत्यु है वो कहाँ पर हुई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है पावापुरी में हुई थी। महावीर स्वामी की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? पावापुरी में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, ये महावीर स्वामी की मृत्यु है वो राजगृह के समीप पावापुर, पावापुरी में हुई थी। लगभग बहत्तर वर्ष की आयु में इनकी मृत्यु हो गई थी। आगे देखिए, जैनियों के पहले तीर्थकर कौन थे? तो जैनियों के पहले तीर्थकर कौन थे? तो दोस्तों मैंने अभी आपको बताया था ऋषभदेव ये पहले तीर्थकर थे और चौबीसवें तीर्थकर थे महावीर स्वामी। ठीक है, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मठ और स्तूप किस धर्म से संबंधित है? मठ और स्तूप ये कौन से धर्म से संबंधित है? तो ये दोस्तों बौद्ध धर्म से संबंधित है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म एवं जैन जैन धर्म दोनों के उपदेश किसके शासनकाल में दिए गए थे? बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों के उपदेश किसके शासनकाल में दिए गए थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है बिंबिसार के समय। किसके समय? बिंबिसार के समय ये दिए गए थे। और बिंबिसार है ये दोस्तों हर्यक वंश का शासक था। ठीक है, तो इसका ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश है वो दोस्तों कहाँ पर दिया था? देखिए जो गौतम बुद्ध है इन्होंने अपना पहला उपदेश वो दिया था दोस्तों सारनाथ में दिया था। कहाँ पर दिया था? सारनाथ में। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, सारनाथ में। ठीक है, पैंतीस वर्ष की आयु में इन्होंने पहला उपदेश दिया था। ठीक है, आगे देखिए इसने आगे, बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें महाप्रजापति गौतमी। महाप्रजापति गौतमी ये दोस्तों पहली महिला थी जिसने बौद्ध धर्म ग्रहण किया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए इसमें बोध गया स्थित है। तो दोस्तों बोध गया है वो कहाँ पर स्थित है? तो ये बिहार में स्थित है बोध गया, याद रखना। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए इसमें इक्कीस नंबर प्रश्न है, जातक किसका ग्रंथ है? जातक किसका ग्रंथ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बौद्ध धर्म का ग्रंथ है ये जातक है। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें बाईस नंबर प्रश्न है, सिद्धार्थ जिसको अपन बुद्ध के नाम से जानते हैं, तो महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति है वो कहाँ हुई थी? तो ये कहाँ हुई थी? तो दोस्तों गया में। कहाँ पर हुई थी? गया में। तो इसका राइट आंसर देखिए पैंतीस वर्ष की आयु में गया बिहार में उरुवेला नामक स्थान पर निरंजना नदी के किनारे पीपल वृक्ष के नीचे बैसाख पूर्णिमा की रात्रि में समाधि अवस्था के अंदर इनको ज्ञान प्राप्त हुआ था। ठीक है, तो इसका right answer D number option Gaya. आगे देखिए सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन कहलाता है। तो प्रथम प्रवचन है वो क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है धर्म चक्र प्रवर्तन। धर्म चक्र प्रवर्तन कहलाता है ये, ठीक है। महात्मा बुद्ध का प्रथम उपदेश है वो धर्म चक्र प्रवर्तन कहलाता है। और कहाँ पर दिया था इन्होंने पहला उपदेश? तो सारनाथ में दिया था। नेक्स्ट चौबीस नंबर प्रश्न है, बौद्ध धर्म ने समाज के निम्न वर्गों पर महत्वपूर्ण प्रभाव डाला। तो वो वर्ग कौन कौन से थे? वो वर्ग थे दोस्तों महिला और शूद्र, महिला और शूद्र। तो इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। पच्चीस नंबर प्रश्न है, बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक है। तो दोस्तों बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक है वो है घोड़ा। क्या है? घोड़ा। तो इसका right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें छब्बीस नंबर प्रश्न है, गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना कहाँ की गई? गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना है वो कहाँ पर की गई? तो ये की गई थी दोस्तों वैशाली के अंदर। कहाँ पर? वैशाली में। तो इसका right answer C number option हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रथम शून्यवाद यानी कि शून्यता का सिद्धांत का प्रतिपादन करने वाले बौद्ध दार्शनिक का नाम है। प्रथम शून्यवाद यानी कि शून्यता का सिद्धांत का प्रतिपादन करने वाले बौद्ध दार्शनिक का नाम है, तो वो है दोस्तों इसमें नागार्जुन। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, नागार्जुन। आगे देखिए, महावीर का मूल नाम था। तो दोस्तों महावीर स्वामी का जो मूल नाम है वो क्या था? तो वो था दोस्तों इसमें वर्धमान। क्या नाम था? वर्धमान। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, ठीक है। आगे देखिए इसमें उनतीस नंबर प्रश्न है, किसे एशिया की रोशनी कहा जाता है? किसे एशिया की रोशनी कहा जाता है? तो दोस्तों गौतम बुद्ध को, गौतम बुद्ध को द लाइट ऑफ एशिया यानी कि एशिया की रोशनी कहा जाता है। तो इसका right answer B number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए पूरे प्रश्न देखोगे तभी आपको मजा आएगा। और प्राचीन भारत अगर आपको कवर करना है तो दोस्तों आप रोजाना मेरे साथ में चलते जाइए। दस दिन के अंदर मैं आपको प्राचीन भारतीय इतिहास वो कंप्लीट करवा दूंगा। चार दिन अपने को हो चुके हैं आज, ठीक है। आगे देखिए, दिलवाड़ा के जैन मंदिरों का निर्माण किसने करवाया था? तो दोस्तों ये गुजरात के शासक थे सोलंकी, चालुक्य सोलंकियों ने, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। इन्होंने ही दिलवाड़ा में जैन मंदिरों का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट है, नागार्जुन कौन थे? तो दोस्तों नागार्जुन है ये कौन थे? तो ये बौद्ध दार्शनिक थे नागार्जुन, ठीक है। तो इसमें डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, बौद्ध दार्शनिक। तो इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, जैन परंपरा के अनुसार महावीर के कौन से तीर्थकर थे? जैन परंपरा के अनुसार महावीर के कौन से तीर्थकर थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, यहाँ पे महावीर स्वामी है, ये चौबीसवें तीर्थकर थे जैन धर्म के, ठीक है। और जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक है वो महावीर स्वामी को ही माना जाता है, ठीक है। डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, जैन धर्म का आधारभूत बिंदु है।
जैन धर्म का आधारभूत बिंदु है वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों इसमें अहिंसा। सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा अहिंसा। नेक्स्ट है, जियो और जीने दो किसने कहा? जियो और जीने दो किसने कहा? तो ये कहा था दोस्तों महावीर स्वामी ने। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, देखिए एक चीज मैं आपको और बता देता हूं, यहाँ पे महावीर स्वामी सॉरी बौद्ध धर्म की बता देता हूँ, आगे आगे बताऊंगा। ठीक है, आगे देखिए, तीर्थकरों के क्रम में अंतिम कौन थे? तो तीर्थकरों के क्रम में अंतिम कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें महावीर स्वामी। तो इसका राइट आंसर ये चौबीसवें जैन धर्म के तीर्थकर थे और अंतिम थे। डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें देखिए केवल्य। केवल्य है, ये पूर्ण ज्ञान के लिए एक शब्द है केवल्य। ठीक है, तो इसका राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए इसमें सैंतीस नंबर का प्रश्न है, महावीर स्वामी का जन्म है वो कहाँ पर हुआ था? तो दोस्तों मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था, महावीर स्वामी का जन्म है ये वैशाली के निकट कुंडग्राम में पाँच सौ निन्यानवे ईस्वी पूर्व में हुआ था। ठीक है, इनके पिता का नाम सिद्धार्थ और माता का नाम त्रिशला था। तो यहाँ पे वैशाली इसका राइट आंसर हो, सॉरी कुंडग्राम, वैशाली में स्थित है, वैशाली के निकट स्थित है कुंडग्राम, कुंडग्राम इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, कनिष्क के शासनकाल में चतुर्थ बौद्ध संगीति सभा किस नगर में आयोजित की गई थी? तो दोस्तों देखिए यहाँ पे मैंने आप, आपको अभी बताया था मैंने कि जो चौथी बौद्ध संगीति है वो कनिष्क के समय आयोजित हुई थी। ठीक है, और इसके अध्यक्ष थे इस बौद्ध संगीति के वसुमित्र एवं अश्वघोष। ठीक है, वसुमित्र तो इसमें अध्यक्ष थे और अश्वघोष है ये इस बौद्ध संगीति के उपाध्यक्ष थे। ठीक है, और कुंडलवन कश्मीर में, कुंडलवन कश्मीर में दोस्तों ये चौथी बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ आयोजित हुई थी? तो देखिए पहली बौद्ध बौद्ध संगीति है वो दोस्तों राजगृह में आयोजित हुई थी। कहाँ पर? राजगृह में। दूसरी हुई थी दोस्तों वैशाली में। कहाँ पर? दूसरी वैशाली में। तीसरी है वो दोस्तों पाटलिपुत्र में अशोक के समय। ठीक है, और चौथी है वो कुंडलवन कश्मीर में। ठीक है, तो यहाँ पे क्या पूछा है? तृतीय बौद्ध संगीति, तो पाटलिपुत्र इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, चालीस नंबर प्रश्न इसमें देखिए, अशोक के शासनकाल में बौद्ध संगीति किस नगर में आयोजित की गई थी? तो मैंने अभी आपको बताया था पाटलिपुत्र, ठीक है। तो यहाँ पे अशोक के समय तीसरी बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी और ये बौद्ध संगीति दो सौ इक्यावन ईस्वी पूर्व के समय आयोजित की गई थी, ठीक है। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पाटलिपुत्र, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी बात बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म के जैन धर्म में समान नहीं है? तो कौन सी बात है वो बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म में समान नहीं है? तो वो है दोस्तों इसमें वो है आत्मदमन, आत्मदमन, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों इसमें बयालीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नगर में प्रथम बौद्ध संगीति की सभा आयोजित की गई थी? तो मैंने अभी आपको बताया था दोस्तों राजगृह, राजगृह में प्रथम बौद्ध संगीति आयोजित की गई थी। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। एक चीज़ और मैं आपको दोस्तों बता देना चाहता हूँ कि बुद्ध के जीवन से संबंधित बौद्ध धर्म के प्रतीक, जैसे मैंने अभी आपको बताया था थोड़ी देर पहले कि बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक है वो कौन सा, कौन था? तो वो था घोड़ा। कौन था? घोड़ा। अगर मैं बात करूं जन्म के समय, तो जन्म का प्रतीक है वो क्या है माना जाता है? तो वो कमल एवं सांड, सॉरी कमल व सांड माना जाता है जन्म का प्रतीक है बुद्ध के जन्म का प्रतीक, ठीक है। और ज्ञान का प्रतीक है वो दोस्तों पीपल, और निर्वाण का जो प्रतीक है वो है पद चिन्ह, और मृत्यु का प्रतीक है स्तूप, ठीक है। ये आपको याद रखने हैं पांचों के पांचों, महत्वपूर्ण है ये। आगे देखिए इसमें तियालीस नंबर प्रश्न है, बौद्ध धर्म के जीवन की चार महत्वपूर्ण घटनाओं और उनसे संबंधित चार स्थानों का नीचे उल्लेख है, यह दो स्तंभों में अंकित है, ठीक है। तो देखिए आपको इनको सुमेलित करना है, आपको इनको सुमेलित करना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे इस प्रश्न को सही करना भूल गया, मैं आपको इसमें बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखिए महात्मा बुद्ध का जो जन्म है वो कहाँ पर हुआ था? तो ये हुआ था दोस्तों लुम्बिनी में। कहाँ पर हुआ था? लुम्बिनी में, कपिल वस्तु के समीप लुम्बिनी ग्राम, लुम्बिनी ग्राम में हुआ था महात्मा बुद्ध का जन्म। तो इसमें ये हो जाएगा, ठीक है। ज्ञान प्राप्ति कहाँ पर हुई थी? तो दोस्तों ज्ञान प्राप्ति है वो बोध गया में हुई थी, ठीक है। और प्रथम प्रवचन है ये दोस्तों दिया था कहाँ पर? तो सारनाथ में दिया था प्रथम प्रवचन। और इनकी निधन, निधन है ये दोस्तों कुशीनगर में हुआ था, यानी कि ये चौथे में हो जाएगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा तीन दो एक चार, तीन दो एक चार इस प्रश्न का सही उत्तर, यानी कि सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से सबसे पूर्णकालिक जैन ग्रंथ कहलाता है? निम्नलिखित में से कौन सबसे पूर्वकालिक पूर्वकालिक जैन धर्म कहलाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों चौदह वर्ष, चौदह पूर्व, ठीक है। सबसे पूर्वकालिक जैन ग्रंथ है वो कहलाता है तो वो है दोस्तों चौदह पूर्व। तो इसका right answer C number option बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो यहाँ पे देखिए आजीवक संप्रदाय के संस्थापक है वो मोखली गोसाल। मोखली गोसाल है, ये आजीवक संप्रदाय के संस्थापक हैं। ये बुद्ध के जन्म से पूर्व अन्य धार्मिक आंदोलन हुए थे, ठीक है, जिसमें से आजीवक संप्रदाय के संस्थापक थे मोखली गोसाल, ठीक है, या आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए इसमें सिक्स नंबर प्रश्न है, भागवत संप्रदाय के विकास में किसका योगदान अत्यधिक था? भागवत संप्रदाय के विकास में किसका योगदान अत्यधिक था? तो वो है दोस्तों इसमें किसका योगदान अत्यधिक अत्यधिक था? तो वो है दोस्तों हिंदी यूनानी का। तो इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हिंदी यूनानी। नेक्स्ट है, भगवान महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? तो दोस्तों भगवान महावीर का प्रथम शिष्य था जमाली। कौन था? जमाली। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, त्रिरत्न सिद्धांत, सम्यक धारणा, सम्यक चरित्र, सम्यक ज्ञान किस धर्म की महिमा है? तो दोस्तों देखिए अष्टांगिक मार्ग का नाम आपने सुना ही होगा, ठीक है, उसमें आपने देख, देखा होगा सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाणी, सम्यक कर्म, सम्यक आजीव, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति, सम्यक समाधि, ये बौद्ध धर्म के अष्टांगिक मार्ग है, ठीक है। यहाँ पे पूछा है त्रिरत्न सिद्धांत, सम्यक धारणा, सम्यक चरित्र और सम्यक ज्ञान, ये महत्वपूर्ण है। ये प्रश्न है, बहुत ही शानदार लेवल का प्रश्न है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन से किसकी महिमा है? तो ये जैन धर्म की महिमा है। किसकी महिमा है? जैन धर्म की महिमा है। सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण, ये जैन धर्म के तीन त्रिरत्न हैं, ठीक है। और बौद्ध धर्म के अष्टांगिक मार्ग हैं, उनके आगे की आगे भी दोस्तों सम्यक लगता है, ये भी आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। जैन धर्म में तीन रत्न हैं, तीनों के आगे सम्यक लगता है, और बौद्ध धर्म के अंदर अष्टांगिक मार्ग है, उसके अंदर भी आठ के आगे सम्यक लगता है, ठीक है। तो आपको याद रखना है ये जैन धर्म के त्रिरत्न हैं। आगे देखिए 49 नंबर प्रश्न है, कुशीनगर मल्ल गणराज्य की राजधानी थी। कुशीनगर मल्ल गणराज्य की राजधानी थी, ठीक है, बिल्कुल सही बात है। महात्मा बुद्ध का परिनिर्वाण है वो कुशीनगर में हुआ, ये भी दोस्तों इसमें बिल्कुल सही है। यहाँ पे देखिए ए और आर दोनों ही सत्य है, लेकिन आर ए की है वो व्याख्या नहीं करता, तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए इसमें पचास नंबर प्रश्न है, निम्नांकित कथनों पर विचार करें और चैत्य व विहार में क्या अंतर है इसे चुनें। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और चैत्य व विहार में क्या अंतर है उसके बारे में अपने को बताना है। देखिए, चैत्य का मतलब होता है पूजा और विहार का मतलब होता है निवास स्थान, ठीक है। तो यानी कि चैत्य पूजा स्थल होता है जबकि विहार है वो निवास स्थान होता है। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इक्यावन नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल पार्श्वनाथ से संबंध होने के कारण जैन सिद्ध क्षेत्र माना जाता है? निम्नलिखित में से कौन सा स्थल पार्श्वनाथ से संबंध होने के कारण जैन सिद्ध क्षेत्र माना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वो है इसमें समेध शिखर। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए बावन नंबर का प्रश्न है, बुद्ध की मृत्यु के बाद प्रथम बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? तो प्रथम बौद्ध संगीति की जो अध्यक्षता है वो दोस्तों किसने की थी? तो महाकश्यप ने। महाकश्यप ने। तो इसका right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर होगा, महाकश्यप। तिरपन नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए, निम्नलिखित में से बुद्ध के जीवन काल में ही संघ प्रमुख होना चाहता था। निम्नलिखित में से बुद्ध के जीवन काल में ही संघ प्रमुख होना चाहता था तो कौन? तो दोस्तों वो है महाकश्यप। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें, सॉरी महाकश्यप नहीं होगा इसमें, बुद्ध के जीवन काल में ही संघ प्रमुख होना चाहता था वो है देवदत्त। देवदत्त होना चाहता था दोस्तों संघ प्रमुख। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, हेलियोडोरस का वेसनगर, हेलियोडोरस का वेसनगर अभिलेख संबंधित है, तो ये संबंधित है किससे? तो ये संबंधित है दोस्तों केवल वासुदेव से संबंधित है ये वेसनगर अभिलेख। तो इसमें डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। पचपन नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए बौद्ध धर्म के विषय में कौन सा कथन सही है? पहला कथन देखिए दोस्तों, उसने वर्ण एवं जाति को अस्वीकार नहीं किया। उसने वर्ण एवं जाति को अस्वीकार नहीं किया, बिल्कुल सही बात है। उसने ब्राह्मण वर्ग की उच्च सॉरी ब्राह्मण वर्ग के सर्वोच्च सामाजिक कोटि को चुनौती दी, बिल्कुल सही है। उसने कुछ एक शिल्पों को हीन माना, तो दोस्तों बिल्कुल सही है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसमें तीनों ही कथन है वो सत्य है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें छप्पन नंबर प्रश्न है, वासुदेव कृष्ण की पूजा सर्वप्रथम किसने आरंभ प्रारंभ की? वासुदेव कृष्ण की पूजा सर्वप्रथम किसने प्रारंभ की? तो ये की थी दोस्तों किसने? सातवतों ने। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित चार स्थानों में हुई बौद्ध संगीति का सही कालक्रम नीचे दिया गया है। तो दोस्तों देखिए, पहली बौद्ध संगीति हुई थी अजातशत्रु के शासनकाल में और स्थान है राजगृह, ठीक है, यानी कि पहली बौद्ध संगीति राजगृह में, दूसरी बौद्ध संगीति हुई थी वैशाली के अंदर, और तीसरी बौद्ध संगीति हुई थी पाटलिपुत्र में, और चौथी बौद्ध संगीति हुई थी दोस्तों कुंडलवन में। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा इसमें, वो है इसमें दोस्तों दो एक चार तीन, दो एक चार तीन, यानी कि डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के उपरांत बौद्ध संघ के नेतृत्व के लिए किसे नामित किया था? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के उपरांत बौद्ध संघ के नेतृत्व के लिए किसे नामित किया था? तो दोस्तों किसी को नहीं किया था। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, स्यायवाद सिद्धांत है। तो दोस्तों स्यायवाद सिद्धांत है, ये जैन धर्म का सिद्धांत है। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? तो दोस्तों गौतम बुद्ध का जन्म है वो पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में हुआ था। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, बौद्ध शिक्षा का केंद्र था। तो दोस्तों बौद्ध शिक्षा का है वो केंद्र कौन सा था? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें विक्रमशिला। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बासठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए भारत का सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों कहाँ पर है? तो ये सांची में है। तो इसका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से किस ग्रंथ में सर्वप्रथम देवकी के पुत्र कृष्ण का वर्णन किया गया है? तो सर्वप्रथम देवकी के पुत्र कृष्ण का वर्णन है ये कौन से ग्रंथ में किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है छंगोदय, छंगोगे, छांदोग्य उपनिषद में, छांदोग्य उपनिषद में। तो इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, जैन समुदाय में प्रथम विभाजन के श्वेतांबर संप्रदाय के मनसाब से, जैन समुदाय के प्रथम विभाजन के श्वेतांबर संप्रदाय के मसाब से, मनसाब से दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है स्थूलभद्र, ठीक है। तो इसका ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा स्थूलभद्र, ठीक है, याद रखना।
देखिए जैन जो प्रथम वैध संगीति के बाद जैन धर्म है वो दो दो पंथों के अंदर विभाजित हो गया था, ठीक है। एक श्वेतांबर जो सफ़ेद वस्त्र धारण करने वाले थे और दूसरा था दोस्तों इसमें दिगंबर, ठीक है। और दिगंबर है ये दोस्तों वस्त्रों का परित्याग करने वाले थे, ठीक है। तो ये दो भागों में बट गया था जैन धर्म। और महावीर स्वामी के जो प्रथम शिष्य थे उनका नाम था दोस्तों जमाली, और वो उनके दोस्तों दामाद दामाद भी बने थे महावीर स्वामी के, ठीक है। तो इसका ये भी आपको याद रखना है। आगे देखिए, भारत में सबसे प्राचीन विहार है तो वो कौन सा विहार है? तो वो है नालंदा। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए, प्रथम जैन महासभा का आयोजन कहाँ हुआ था? अब देखिए दोस्तों, जो बौद्ध संगीति तो चार हुई थी और जैन महासंगीतियाँ है वो दो हुई थी, ठीक है। प्रथम जैन संगीति आयोजित हुई थी दोस्तों स्थूलभद्र के, उस स्थूलभद्र है वो अध्यक्ष था इस बौद्ध संगीति का, और कहाँ पर हुई थी? पाटलिपुत्र में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर ऑप्शन पाटलिपुत्र। और द्वितीय जैन संगीति है वो दोस्तों देवर्दी, देवर्दी समासमरण ये अध्यक्ष थे, और वल्लभी नामक स्थान पर दोस्तों द्वितीय बौद्ध सॉरी द्वितीय जैन संगीति आयोजित हुई थी, ठीक है। तो यहाँ पे पहली तो पाटलिपुत्र, दूसरी वल्लभी, ठीक है। यहाँ पे देखिए द्वितीय जैन महासभा का आयोजन कहाँ हुआ था? तो दोस्तों ये वल्लभी में हुआ था। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, जैन साहित्य का संकलन किस भाषा व लिपि में है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है प्राकृत व अर्धमगधी, प्राकृत व अर्धमगधी भाषा लिपि में दोस्तों संकलन है। तो इसका right answer B number option हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अन्य तीनों के समकालिक नहीं था? कौन सा एक अन्य तीनों के समकालिक नहीं था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मिलिंद। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा मिलिंद। आगे देखिए सत्तर नंबर प्रश्न है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला है इसमें देखिए, वर्धमान महावीर की माता लिच्छवी के नरेश चेटक की पुत्री थी। तो दोस्तों बिल्कुल सही बात है साहब, थी। नहीं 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 नहीं, यहाँ पे देखिए दोस्तों वर्धमान महावीर, ठीक है, वर्धमान महावीर, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि वर्धमान महावीर की माता लिच्छवी के नरेश चेटक की पुत्री नहीं थी दोस्तों, बहन थी। क्या थी? बहन, यानी कि त्रिशला है वो लिच्छवी की, लिच्छवी शासक है चेटक की बहन थी, पुत्री नहीं थी। तो अपना राइट आंसर हो जाएगा इसमें। देखिए पहला इसमें गलत है, ठीक है, अपने को सही कथन बताने हैं।
पुत्री के स्थान पर बहन आना चाहिए था। आगे देखिए, गौतम बुद्ध की माता कोलिय राजवंश की राजकुमारी थी, बिल्कुल सही है। तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ बनारस के थे, बिल्कुल सही है। तो इसमें दो और तीन तो सही है, लेकिन पहला इसमें गलत दे रखा है, तो अपना राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, प्राचीन काल में बौद्ध मठों में पवन नामक समारोह आयोजित किया जाता था। तो ये पवन नामक समारोह है, ये आयोजित किया जाता था। ये वर्षा ऋतु के दौरान मठों में प्रवास के समय भिक्षुओं द्वारा किए गए अपराधों के लिए ये पवन नामक समारोह है वो आयोजित किया जाता था। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें बेहतर नंबर प्रश्न, कश्मीर में कनिष्क के शासनकाल में बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी, उसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो दोस्तों जो चार बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी मैंने आपको बताया था, ठीक है, जिसमें से कुंडलवन कश्मीर के अंदर चौथी बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी और इसकी अध्यक्षता है वो दोस्तों किसने की थी? वसुमित्र ने, ठीक है, वसुमित्र इसके अध्यक्ष थे और उपाध्यक्ष थे दोस्तों अश्वघोष, ठीक है। तो इस प्रश्न का right answer D number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे कथन और कारण दे रखा है, ठीक है। देखिए जैन धर्म में अहिंसा पर बल ने कृषकों को जैन धर्म अपनाने से रोका था। जैन धर्म के अहिंसा पर बल ने कृषकों को जैन धर्म अपनाने से रोका। कारण आर देखिए, कृषि में कीटों एवं कीड़ों की हत्या होना शामिल है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है बिल्कुल सही है। देखिए ए और आर दोनों कथन सही है और इसका आर एक की सही व्याख्या भी करता है, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सेवेंटी फोर नंबर प्रश्न है, अष्टांगिक मार्ग की संकल्पना अंग है। अष्टांगिक मार्ग की संकल्पना अंग है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है धर्म चक्र प्रवर्तन। धर्म चक्र प्रवर्तन सुत के विषय वस्तु का, तो इसमें डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए मिलिंद पणहो यानी कि मिलिंद के प्रश्न राजा मिलिंद और किस बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद के रूप में है? मिलिंद पणहो यानी कि मिलिंद के प्रश्न राजा मिलिंद और किस बौद्ध भिक्षु के समय किस बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद के रूप में है? तो इसका राइट आंसर उत्तर हो जाएगा वो है नागसेन के, ठीक है। तो इसका right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, महायान बौद्ध धर्म के बोधिसत्व अवलोकितेश्वर को और किस नाम से जानते हैं? तो और किस नाम से जानते हैं? तो दोस्तों वो है पद, देखिए इसको पग पानी के नाम से जानते हैं, यानी कि पग के पानी के नाम से जानते हैं। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म दोनों ही विश्वास करते हैं कि स्त्री और पुरुष दोनों ही मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं, तो इसका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। अठहत्तर नंबर प्रश्न है, बौद्ध धर्म के महायान और हीनयान संप्रदायों में सर्वाधिक मौलिक अंतर कौन सा है? बौद्ध धर्म के महायान और हीनयान संप्रदायों में सर्वाधिक मौलिक अंतर कौन सा है? तो वो है दोस्तों इसमें देवी देवताओं की पूजा, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 79 नंबर प्रश्न है, जैन धर्म श्वेतांबर एवं दिगंबर संप्रदायों में कब विभाजित हुआ? तो दोस्तों ये विभाजित कब हुआ? तो ये चंद्रगुप्त मौर्य के समय में ये विभाजित हुआ था। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, यहाँ पे देखिए अध्यक्षों के नाम बताने हैं दोस्तों, ठीक है, कि यानी कि कौन सी बौद्ध संगीति के अध्यक्ष है वो कौन कौन थे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दे रखा है, ठीक है। तो देखिए प्रथम बौद्ध संगीति के अध्यक्ष थे दोस्तों महाकश्यप, यानी कि पहले का महाकश्यप हो जाएगा। द्वितीय बौद्ध संगीति के अध्यक्ष थे दोस्तों साब कमीर या सर्वकामिनी, ठीक है। तो यानी कि ये दूसरी बौद्ध संगीति के अध्यक्ष हो जाएगा। तीसरी बौद्ध संगीति देखिए इसके अध्यक्ष थे मोगली पुत्र तिस, मोगली पुत्र तिस, ये तीसरी बौद्ध संगीति के अध्यक्ष थे। और चौथी बौद्ध संगीति के अध्यक्ष थे दोस्तों वसुमित्र, ठीक है। तो ये मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सीधा सा सारे के सारे सही सम्मिलित किए हुए हैं इसमें एक दो तीन चार, इसका राइट आंसर यानी कि ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
तो दोस्तों अपन ने जैन धर्म एवं बौद्ध धर्म से संबंधित है वो टॉप इंपोर्टेंट प्रश्न है वो पढ़ लिए हैं। अब अपन है वो महाजनपद काल से संबंधित है वो टॉप इंपोर्टेंट प्रश्न है वो पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पहला प्रश्न।
प्राचीन भारत में राज्य या प्रशासनिक इकाइयां को महाजनपद कहते थे, ठीक है, यह आपको इसमें याद रखना है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों एक चीज मैं आपको बता देता हूं। देखिए बुद्ध के जन्म से पूर्व छठी शताब्दी ईसा पूर्व में भारत में 16 महाजनपदों में बटा हुआ है, यानी कि भारत में 16 महाजनपद थे, ठीक है। बौद्ध धर्म अंगुत्तर निकाय में 16 महाजनपदों का उल्लेख मिलता है, ठीक है। और मैं आपको बता देता हूं एक बार 16 महाजनपद कौन कौन से थे। तो देखिए काशी, कौशल, अंग, मगध, वज्जी, मल्ल, चेती, वत्स, कुरु, पांचाल, मत्स्य, सूरसेन, अस्मक, अवंती, गांधार और कंबोज। ये टोटल अठारह सॉरी सोलह है ये महाजनपद थे। सोलह महाजनपदों में बटा हुआ था, तो ये सोलह महाजनपद है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों पहला प्रश्न आता है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए। सूची फर्स्ट में महाजनपद है और सूची सेकंड में राजधानी है।
अब यहाँ पे देखिए 16 महाजनपदों में से अपने को यहाँ पे चार दे रखे हैं और चारों की अपने को राजधानी पूछा गया है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे पूछ रहा है कि गांधार, गांधार की राजधानी यानी कि गांधार जो महाजनपद है उसकी राजधानी दोस्तों तक्षशिला थी। क्या थी? तक्षशिला। सूरसेन, सूरसेन की दोस्तों राजधानी थी मथुरा। कौन सी थी? मथुरा। और वत्स की राजधानी दोस्तों कौन सी थी? वो है कौशाम्बी। कौन सी? कौशाम्बी। और कौशल की दोस्तों राजधानी थी श्रीवस्ती, सॉरी श्रावस्ती या अयोध्या। श्रावस्ती या अयोध्या, ये दोस्तों कौशल की राजधानी थी। अब यहाँ पे मैंने सारे के सारे सही सम्मिलित कर दिए हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चार एक दो तीन, चार एक दो तीन, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें सेकंड नंबर प्रश्न है, हर्यक वंश के किस शासक को कुणिक कहा जाता था? तो हर्यक वंश के किस शासक को कुणिक कहा जाता था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें अजातशत्रु। किसको? अजातशत्रु को दोस्तों कुणिक कहा जाता था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर इसमें वो है सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, अजातशत्रु। आगे देखिए, किस शासक ने गंगा एवं सोन नदियों के संगम पर पाटलिपुत्र नामक नगर की स्थापना की? किस शासक ने गंगा एवं सोन नदियों के संगम पर पाटलिपुत्र नामक नगी, नगर की स्थापना की? तो किसने की थी? तो ये की थी दोस्तों उदयिन ने। किसने? उदयिन ने। तो इसका राइट आंसर इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, उदयिन। ठीक है, आगे देखिए इसमें चार नंबर का प्रश्न है, शिशुनाग वंश का वह कौन सा शासक था जिसके समय में वैशाली में द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया, जिसे यानी कि उसे काकवर्ण के नाम से भी जाना जाता है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं द्वितीय बौद्ध संगीति, ठीक है, टोटल बौद्ध संगीति है ये दोस्तों चार हुई थी। ठीक है, कितनी बौद्ध संगीति हुई थी? चार। एक ट्रिक है जिसके माध्यम से आप चारों बौद्ध संगतियों के समय जो किसका शासनकाल था वो आप याद रख सकते हैं। देखिए ट्रिक है दोस्तों अक्का अक, अक्का अक, ठीक है, अक्का अक, यानी कि पहली बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी दोस्तों अजातशत्रु के सामने समय, और दूसरी बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी दोस्तों, का का मतलब क्या हो जाएगा? कालूसा, कालाशोक, ठीक है, क्या हो जाएगा? कालाशोक। और तीसरी बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी दोस्तों अशोक के समय, और क लास्ट यानी कि चौथी बौद्ध संगीति हुई थी दोस्तों कनिष्क के समय। यानी कि इसमें अब अपने को देखिए चार बौद्ध संगीति मैंने बता दिया, अजातशत्रु, कालाशोक, अशोक और कनिष्क के शासनकाल में चार बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी। अब यहाँ पे अपने को पूछा है कि द्वितीय बौद्ध संगीति, द्वितीय बौद्ध संगीति देखिए यहाँ पे का आ रहा है, का का मतलब क्या हो जाएगा? कालाशोक, ये शिशुनाग वंश का शासक था कालाशोक, ठीक है।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है द्वितीय बौद्ध संगीति दोस्तों वैशाली में आयोजित की गई थी। कब की गई थी? तो तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में आयोजित की गई थी। इसके अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों साब कमीर। इस बौद्ध संगीति के अध्यक्ष कौन थे? साब कमीर। ठीक है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन कालाशोक। नेक्स्ट है पांच नंबर प्रश्न है, तीन सौ तेईस ईस्वी पूर्व में सिकंदर महान की मृत्यु हुई थी। तो सिकंदर महान की मृत्यु है वो दोस्तों कहाँ पर हुई थी? तो ये हुई थी दोस्तों कहाँ पर? तो बेबीलोन में। कहाँ पर हुई थी? बेबीलोन में। तो इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सिकंदर महान एवं पोरस पुरु की सेनाओं के मध्य यानी कि सेनाओं ने निम्नलिखित में से किस नदी के आमने सामने वाले तटों पर पड़ाव डाला हुआ था? दोबारा देखिए, सिकंदर महान, सिकंदर महान एवं पोरस या पुरु की सेनाओं ने निम्नलिखित में से किस नदी के आमने सामने वाले तटों पर पड़ाव डाला हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों झेलम नदी के आमने सामने पड़ाव डाला हुआ था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए इसमें सात नंबर का प्रश्न है, किस मद्रभांड, किस मद्रभांड पाटरी भारत में द्वितीय नगरीकरण या शहरीकरण के प्रारंभ का प्रतीक माना जाता है? तो वो कौन से मद्रभांड के बारे में कहा गया है कि भारत में द्वितीय नगरीकरण या शहरीकरण के प्रारंभ का प्रतीक माना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों उत्तरी काले पोलिशकृत बर्तन, उत्तरी काले पोली, पोलिशकृत बर्तन। तो इसका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है आठ नंबर प्रश्न है, पाली ग्रंथों के गांव के मुखिया को क्या कहा जाता है? पाली ग्रंथों के गांव के मुखिया को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों क्या कहा जाता है? तो वो है भोजक या ग्राम भोजक, भोजक या ग्राम भोजक कहते हैं। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, उज्जैन का प्राचीन नाम था। तो दोस्तों उज्जैन का प्राचीन नाम है वो क्या था? तो वो था दोस्तों अवंतिका। क्या नाम था? अवंतिका। तो इसका right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, अवंतिका। नेक्स्ट है, नंदवंश का संस्थापक कौन था? तो यहाँ पे देखिए नंदवंश का संस्थापक है वो कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए शिशुनाग वंश के अंतिम शासक नंदीवर्धन की हत्या कर महापद्म नंद ने नंद वंश की नींव रखी थी। ठीक है, और नंद वंश का अंतिम शासक था घनानंद। ठीक है, आपने नाम तो सुना ही होगा।
तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें? वो है महापद्मनंद। महापद्मनंद ने दोस्तों नंद वंश की स्थापना की थी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए इसमें ग्यारह नंबर का प्रश्न है, ग्रीक या यूनानी लेखकों द्वारा किसे अग्नमीज जेंडरमीज कहा गया है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए क्या पूछा गया है, ग्रीक या यूनानी लेखकों द्वारा किसे अग्नमीज या जेंडरमीज कहा गया? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें घनानंद को। ठीक है, घनानंद इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, प्राचीन भारत में पहला विदेशी आक्रमण किसके द्वारा किया गया? तो प्राचीन भारत में पहला विदेशी आक्रमण है ये किसके द्वारा किया गया? तो ये किया गया दोस्तों ईरानियों द्वारा। ठीक है, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ईरानियों द्वारा। नेक्स्ट है, आगे देखिए इसमें तेरह नंबर का प्रश्न है, प्राचीन भारत में दूसरा विदेशी आक्रमण एवं पहला यूरोपीय आक्रमण किनके द्वारा किया गया? प्राचीन भारत में दूसरा विदेशी आक्रमण एवं पहला यूरोपीय आक्रमण किनके द्वारा किया गया? ये किया गया दोस्तों यूनानियों द्वारा। किसके द्वारा? यूनानियों द्वारा। तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए चौदह नंबर का प्रश्न है, ईरान के खमनी वंश के किस शासक ने भारतीय भूभाग को जीतने के बाद उसे फारस साम्राज्य का बीसवां प्रांत बनाया? तो दोस्तों ईरान के खमनी वंश के किस शासक ने भारतीय भूभाग को जीतने के बाद उसे फारस साम्राज्य का बीसवां प्रांत बनाया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है दोस्तों डेरियस, डेरियस या दारेबाहु फर्स्ट। ठीक है, तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें पंद्रह नंबर का प्रश्न है, देखिए इसमें हाइडेस्पस या विस्तता आधुनिक नाम झेलम का युद्ध 326 ईस्वी पूर्व किस किस किन किन शासकों के बीच में हुआ था? तो देखिए दोस्तों यहाँ पे सिकंदर मकदूनिया का शासक था, उसने भारत पर 326 ईस्वी पूर्व आक्रमण किया। पंजाब के राजा पोरस ने सिकंदर के साथ झेलम नदी के किनारे हाइडे स्पीज हाइडे स्पीज का युद्ध दोस्तों लड़ा था। ठीक है, परंतु हार गया था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है सिकंदर और राजा पोरस के मध्य यह युद्ध लड़ा गया था। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें सोलह नंबर का प्रश्न है, सिकंदर ने भारत पर कब आक्रमण किया? तो दोस्तों सिकंदर ने भारत पर कब आक्रमण किया? तो 326 ईस्वी पूर्व आक्रमण किया था। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। किस किस के मध्य हुआ था युद्ध? तो सिकंदर और पंजाब के राजा पोरस के मध्य। ठीक है, आगे देखिए, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। सूची फर्स्ट में शासक है और सूची सेकंड में वंश है, यानी कि कौन से वंश का शासक कौन था। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, बिंबिसार, बिंबिसार है ये कौन से वंश का शासक था? तो ये हर्यक वंश का शासक था बिंबिसार। यहाँ पे कालाशोक है, ये कौन से वंश का शासक था? तो ये शिशुनाग वंश का शासक था। ठीक है, ओ और महापद्मनंद है, ये नंद वंश का शासक था। बिंदुसार है, ये मौर्य वंश का शासक था। दोबारा देखिए, बिंबिसार हर्यक वंश का शासक, कालाशोक शिशुनाग वंश का शासक, महापद्मनंद ये नंद वंश का शासक और बिंदुसार है ये मौर्य वंश का शासक था। तो इस प्रश्न का राइट आंसर एक दो चार तीन, एक दो चार तीन यानी कि बी नंबर का ऑप्शन है वो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें 18 नंबर का प्रश्न है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए। सूची फर्स्ट में महाजनपद है और सूची सेकंड में आधुनिक क्षेत्र दे रखे हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों, मगध, जो मगध महाजनपद है इसका जो आधुनिक क्षेत्र है वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों पटना व गया के जिले, पटना व गया के जिले। तीसरा महाजनपद, सॉरी यहाँ पे देखिए वत्स महाजनपद, वत्स महाजनपद का आधुनिक क्षेत्र है इलाहाबाद और कौशल महाजनपद का आधुनिक क्षेत्र है अवध और अवंती महाजनपद का आधुनिक क्षेत्र है मालवा। ठीक है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एक दो तीन चार, यानी कि ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। उन्नीस नंबर प्रश्न देखिए, मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? तो वह है दोस्तों गिरिवज्र या राजगृह, गिरिवज्र या राजगृह, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें। ठीक है, सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए छठी शताब्दी ईसा पूर्व सोलह महाजनपदों का उदय हुआ, इनमें मगध सबसे शक्तिशाली था। ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए, किस शासक द्वारा सर्वप्रथम पाट पाटलिपुत्र का राजधानी के रूप में चयन किया गया? तो दोस्तों किस शासक के द्वारा पाटलिपुत्र का पाटलिपुत्र का राजधानी के रूप में चयन किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है दोस्तों किसने? तो ये उदयन ने किया था। उदयन द्वारा दोस्तों ये पाटलिपुत्र राजधानी बनाने का चयन किया गया था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। और देखिए पाटलिपुत्र की स्थापना का श्रेय भी उदयन को जाता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर, और ये हर हर्यक वंश का अंतिम शासक था उदयन, ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, सोलह महाजनपदों की सूची उपलब्ध है। तो दोस्तों ये सूची है ये कहाँ उपलब्ध है? तो मैंने आपको बताया था दोस्तों अंगुत्तर निकाय कहाँ पर है? अंगुत्तर निकाय में दोस्तों ये सोलह महाजनपदों की सूची है ये मिलती है, ठीक है। ये बौद्ध ग्रंथ है अंगुत्तर निकाय, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से मगध का कौन सा राजा सिकंदर महान के समकालीन था? तो सिकंदर महान के समकालीन मगध का कौन सा राजा था? तो वो था दोस्तों इसमें घनानंद। कौन था? घनानंद। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए इसमें प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कृष्ट किस नदी पर हुआ था? तो दोस्तों कौन सी नदी पर हुआ था? सॉरी, कौन सी सदी में हुआ था? या नदी नहीं, प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कृष्ट किस सदी में हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है छठी शताब्दी ईसा पूर्व में, ठीक है। तो इसमें बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, सिकंदर की भारत में सफलता के निम्न कारण थे। सिकंदर की भारत में सफलता के निम्न कारण थे। तो दोस्तों क्या कारण थे? तो देखिए मैं आपको बता देता हूं, भारत में तब कोई केंद्रीय सत्ता नहीं थी, बिल्कुल सही है। उसकी सेना श्रेष्ठ प्रकार की थी, ये भी इसमें सही है। उसे देशद्रोही भारतीय शासकों का सहयोग मिला, ये भी इसमें बिल्कुल सही है। वह एक अच्छा प्रशासक था, ये भी दोस्तों इसमें बिल्कुल सही है। तो भारत में सफलता के जो प्रमुख कारण थे सिकंदर के, ये चारों ही सही है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक दो तीन चार, यानी कि डी नंबर का ऑप्शन अपना इसमें सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, सूची फर्स्ट में राजा और सूची सेकंड में राज्य दे रखे हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों, प्रद्योत, प्रद्योत राजा का जो राज्य है वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों अवंती। कौन सा है? अवंती। और उदयन, उदयन का दोस्तों राज्य था वो कौन सा था? वो था दोस्तों इसमें वत्स, ठीक है। और प्रसेनजित, प्रसेनजित का था दोस्तों इसमें कौन सा? तो वो है कौशल। और अजात शत्रु का था दोस्तों इसमें मगध, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है तीन दो चार एक, तीन दो चार एक इसका राइट आंसर हो जाएगा, वो है सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। देखिए आप महाजनपद से संबंधित प्रश्न कम पढ़ते हैं, इसलिए आपको यह प्रश्न पढ़ने की जरूरत है, ठीक है। आगे देखिए, अभिलेखीय साक्ष्य से प्रकट होता है कि नंद राजा के आदेश से एक नहर खोदी गई थी।
अभिलेखीय साक्ष्य से प्राप्त होता है कि नंद राजा के आदेश से एक नहर खोदी गई थी। तो ये नहर है, ये दोस्तों कलिंग में खोदी गई थी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, कलिंग में, ठीक है। आगे देखिए, पहला ईरानी शासक जिसने भारत के कुछ भाग को अपने अधीन किया, तो उस शासक का नाम क्या था? उस शासक का नाम था दोस्तों डेरियस, ठीक है। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, मगध के राजा अजातशत्रु का किस गणराज्य के साथ युद्ध रहा? मगध के राजा अजातशत्रु का किस गणराज्य के साथ युद्ध रहा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें, देखिए किसके साथ में रहा, तो वो है वज्जी वैशाली के साथ में, ठीक है। वज्जी जो वैशाली का शासक था उसके साथ में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें, वो है इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें वज्जी संघ के विरुद्ध मगध राज्य के किस शासक ने प्रथम बार रथ मूसल, यानी कि एक ऐसा रथ जिसमें गदा जैसा हथियार जुड़ा हुआ था, तथा महाशिलाकंटक यानी कि पत्थर फेंकने वाला एक युद्ध यंत्र, इस प्रकार के जो नामक जो गुप्त हथियारों का प्रयोग किया था। यहाँ पे देखिए जो वज्जी संघ के विरुद्ध मगध के किस शासक ने प्रथम बार रथ मूसल और महाशिलाकंटक नामक गुप्त हथियारों का प्रयोग किया था, तो वो था दोस्तों कौन? तो सीधा सा है अजातशत्रु। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें नंदवंश का अंतिम सम्राट कौन था? तो दोस्तों वो है इसमें सीधा सा है घनानंद, ठीक है। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। इकतीस नंबर प्रश्न है, भारत में सिक्कों या मुद्रा का प्रचलन कब हुआ? तो भारत में सिक्कों या मुद्रा का प्रचलन है वो 600 ईस्वी पूर्व में हुआ था। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए बत्तीस नंबर प्रश्न है, निम्न राजाओं पर विचार कीजिए। एक तरफ दोस्तों देखिए यहाँ पे अजातशत्रु, बिंदुसार और प्रसेनजित। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अजातशत्रु और प्रसेनजित, ठीक है। बिंदुसार ये दोस्तों इसमें गलत दे रखा है, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें एक और तीन, एक और तीन। तो इसका right answer C number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें तैंतीस नंबर प्रश्न है, छठी सदी ईसा पूर्व के दौरान बड़े राज्यों के उदय का प्रमुख कारण क्या था? तो बड़े राज्यों के उदय का जो प्रमुख कारण है वो क्या था? तो उत्तर प्रदेश और बिहार में व्यापक पैमाने पर लोहे का उपयोग, उत्तर प्रदेश और बिहार में व्यापक पैमाने पर लोहे का उपयोग, तो इसका right answer A number option हो जाएगा। नेक्स्ट है चौंतीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए मगध सम्राट बिंबिसार ने अपने राजवैद्य जीवक को किस राज्य के राजा की चिकित्सा के लिए भेजा था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अवंती। ठीक है, अवंती के राजा की चिकित्सा के लिए भेजा था बिंबिसार ने अपने राज्य वैद्य जीवक को। ठीक है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और बिंबिसार है ये हर्यक वंश का सबसे प्रथम शक्तिशाली शासक माना जाता है। ठीक है, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, किस शासक ने अवंती को जीतकर मगध का हिस्सा बनाया दिया? तो किस शासक ने अवंती को जीतकर मगध का हिस्सा बना दिया? तो वो है दोस्तों शिशुनाग ने। ठीक है, शिशुनाग ने। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए छत्तीस नंबर प्रश्न है, किस मगध सम्राट ने अंग का विलय अपने राज्य में कर लिया? तो दोस्तों किस मगध सम्राट ने अंग का विलय अपने राज्य में कर लिया? अंग है वो महाजनपद था और इसकी राजधानी दोस्तों चंपा थी। ठीक है, तो अपने राज्य में विलय है ये किस मगध सम्राट ने किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है बिंबिसार ने। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। सैंतीस नंबर प्रश्न है, शिशुनाग ने किस राज्य का विलय मगध साम्राज्य में नहीं किया? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों काशी, ठीक है, काशी को छोड़ के बाकी अवंती, वत्स और कौशल, इन तीनों महाजनपदों का दोस्तों विलय है वो मगध साम्राज्य में किया था किसने? शिशुनाग ने। तो इस प्रश्न का right answer D number option हो जाएगा। आगे देखिए, काशी और लिच्छवी का विलय मगध साम्राज्य में किसने किया था? तो दोस्तों काशी और लिच्छवी का विलय मगध साम्राज्य में किसने किया था? अजातशत्रु ने। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, अजातशत्रु। नेक्स्ट है, मगध साम्राज्य के बारे में कौन सा कथन है वो सही नहीं है? तो कौन सा कथन है वो इसमें सही नहीं है? तो यहाँ पे देखिए, पुराणों और महाकाव्यों के अनुसार इसकी स्थापना बृहद्रथ ने की, बिल्कुल सही है। आगे देखिए, महापद्मनंद ने इसे सर्वाधिक विस्तार प्रदान किया तथा सर्वक्षत्रातक यानी कि क्षत्रियों का अंत करने वाला एवं इकराट की उपाधि धारण की थी, बिल्कुल सही है। आगे देखिए, गिरिव्रज राजगृह पाटलिपुत्र एवं वैशाली क्रमशः इसकी चार राजधानियां बनी, ये भी दोस्तों इसमें बिल्कुल सही है। तो इसमें तीनों ही कथन है वो सत्य है, इसमें गलत है वो कोई नहीं है। तो इसका राइट आंसर इनमें से कोई नहीं, D number option right answer हो जाएगा। आगे देखिए, सिकंदर के आक्रमण के समय उत्तर भारत पर निम्नलिखित राजवंशों में से किस एक का शासन था? तो किस एक का शासक शासन था? तो वो था, था दोस्तों इसमें नंद वंश का शासन था। कौन से वंश का? नंद वंश का शासन था। ठीक है, आगे देखिए इकतालीस नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक ईसा पूर्व छठी सदी में प्रारंभ में भारत का सर्वाधिक भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली नगर राज्य था? तो यहाँ पे देखिए कौन सा एक ईसा पूर्व छठी सदी में, छठी सदी के प्रारंभ में भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली नगर राज्य था, तो वो कौन सा था? तो वो था दोस्तों इसमें सीधा सा है Magadh. C D number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन कौन से भारत पर ईरानी आक्रमण के प्रभाव के रूप में माना जाता है? तो दोस्तों यहाँ पे कथन दिए गए हैं, अपने को बताना है कि कौन कौन से कथन है वो इसमें सत्य है। ईरानी आक्रमण के प्रभाव के रूप में जाना जाता है। देखिए खरोष्ठी लिपि का प्रचार बिल्कुल सही है, अभिलेख उत्कीर्ण करने की कला का प्रचार बिल्कुल सही है, ईरानियों की क्षत्रप प्रणाली का प्रचार ये भी इसमें सही है, घंटा आकार के गुंबज की कला का प्रचार ये भी इसमें बिल्कुल सही है, स्त्री अंगरक्षकों की नियुक्ति ये भी दोस्तों इसमें बिल्कुल सही है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तियालीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एक सिकंदर के आक्रमण का प्रभाव नहीं था? निम्न में से कौन सा एक सिकंदर के आक्रमण का प्रभाव नहीं था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों, देखिए इस आक्रमण ने भारत और यूनान के बीच प्रत्यक्ष संपर्क स्थापित करवाया, बिल्कुल सही है। इस आक्रमण ने पश्चिमी तौर भारत में यूनानियों की स्थापना का मार्ग प्रशस्त किया, बिल्कुल सही है। सिकंदर अनेक उपनिवेशों की स्थापना के लिए उपनिवेशों की स्थापना के लिए उत्तरदायी था, ये भी इसमें सही है। यानी कि ये तीनों तो सही है, अपने को क्या पूछा है इसमें कि कौन सा प्रभाव नहीं था? तो देखिए उसने भारत को यूनान की रियासत बनाया, ये इसमें गलत हो जाएगा। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस राज्य में गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था नहीं थी? तो कौन से राज्य में गणतंत्रात्मक व्यवस्था नहीं थी? तो वो है मगध। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किसे सेनिया नियमित और स्थायी सेना रखने वाला कहा जाता था? निम्नलिखित में से किसे सेनिया नियमित और स्थायी सेना रखने वाला कहा जाता था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें बिंबिसार। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे उग्रसेन यानी कि भयानक सेना का स्वामी कहा जाता था? तो भयानक सेना का स्वामी किसे कहा जाता था? तो ये कहा जाता था दोस्तों महापद्मनंद को। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। और महापद्मनंद है ये दोस्तों नंद वंश की इसने स्थापना की थी, ठीक है। आगे देखिए, डेरियस दायरबाहु फर्स्ट ने 516 ईस्वी पूर्व में सिंधु नदी के तटवर्ती भूभाग को जीतकर उसे ईरान का बीसवां क्षत्रपी यानी कि प्रांत बनाया। उससे कितना राजस्व प्राप्त होता था? उससे कितना राजस्व प्राप्त होता था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है 360 टैलेंट, 360 टैलेंट, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सिकंदर के साथ भारत आने वाला इतिहासकार नहीं था? तो कौन सिकंदर के साथ भारत आने वाला इतिहासकार नहीं था? तो वो है, वो था दोस्तों इसमें हेरोडोटस, ठीक है। तो इसका राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बाकी देखिए नियाकर्स और एनासिक्रिटिस, एस्टिटोबुल्स, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें डी नंबर का ऑप्शन। ये तीनों आए थे लेकिन हेरोडोटस नहीं आया था। नेक्स्ट है, महाजनपद काल में श्रेणियों के संचालक को कहा जाता था। महाजनपद काल में श्रेणियों के संचालन को क्या कहा जाता था? श्रेष्ठिन कहा जाता था। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। पचास नंबर प्रश्न है, गृहपति का अर्थ है, तो गृहपति का अर्थ है दोस्तों धनी किसान। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलान करना है। देखिए दोस्तों यहाँ पे सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दे रखा है। अब यहाँ पे देखिए सीधा सा मैं आपको बता दूं इसमें, तो अष्टकुलक, अष्टकुलक है वो क्या होती थी? तो ये एक परामर्शदायी संस्था होती थी अष्टकुलक, ठीक है। महामात्र, महामात्र है ये उच्च कोटि के अधिकारी होते थे महामात्र। और बलि साधक वाला अधिकारी, बलि साधक वाला अधिकारी है ये किसानों से कर वसूलने का काम करते थे। और शौलिकक या शुल्काध्यक्ष, ये दोस्तों शिल्पियों व व्यापारियों से शुल्क या चुंगी वसूलने वाला अधिकारी होता था। तो यहाँ पे सारे के सारे सही सुमेलित हैं, एक दो तीन चार इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए, मगध के किस प्रारंभिक शासक ने राज्यारोहण के लिए अपने पिता की हत्या की और इसी कारण वश अपने पुत्र द्वारा मारा गया? मगध के किस प्रारंभिक शासक ने राज्यारोहण के लिए अपने पिता की हत्या की और इसी कारणवश अपने पुत्र द्वारा मारा गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अजातशत्रु। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। देखिए बिंबिसार के पुत्र अजातशत्रु ने बिंबिसार की हत्या कर सिंहासन प्राप्त किया था, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए, और देखिए अजातशत्रु ने तो बिंबिसार की हत्या की, और अजातशत्रु का बेटा का नाम था दोस्तों उदायिन। क्या नाम था? उदायिन, ठीक है, जिसने पाट पाटलिपुत्र नगर बसाया था, ठीक है। उदायिन ने अजातशत्रु की हत्या कर दी, ठीक है। तो बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो ये किया गया था दोस्तों किसके द्वारा? तो लिच्छवी के द्वारा। डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। सूची फर्स्ट में महाजनपद है और सूची सेकंड में राजधानी है। यहाँ पे देखिए दोस्तों कुरु, कुरु महाजनपद की राजधानी दोस्तों इंद्रप्रस्थ थी। कौन सी थी? इंद्रप्रस्थ। और पांचाल यानी कि पांचाल महाजनपद की जो राजधानी थी वो दोस्तों थी कौन सी? अहिछत्र, ठीक है, अहिछत्र या कोम्पिलय। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अहिछत्र। कौशल, कौशल की राजधानी थी दोस्तों श्रीवस्ती, सॉरी श्रावस्ती या अयोध्या अपन उसको बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए वत्स की राजधानी तो कौशाम्बी, यहाँ पे साकेत दे रखा है। क्या दे रखा है? साकेत। साकेत की जगह दोस्तों आप इसमें श्रावस्ती कर लेना, श्रावस्ती, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है कौन सा? चार तीन एक दो, चार तीन एक दो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। पचपन नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन एक बौद्ध ग्रंथ सोलह महाजनपदों का उल्लेख करता है? तो वो है अंगुत्तर निकाय, ठीक है, ये बौद्ध धर्म का ग्रंथ है, इसमें सोलह महाजनपदों का उल्लेख मिलता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक मगध साम्राज्य, मगध साम्राज्य की राजधानी नहीं रहा? तो वो है दोस्तों इसमें अंगुत्तर, सॉरी, कौन राजधानी नहीं रहा? तो वो है कौशाम्बी, ठीक है, कौशाम्बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें ईरान के खमनी वंश के किस शासक ने भारतीय भूभाग को जीतने के बाद उसे फारस का बीसवां प्रांत बनाया? देखिए प्रश्न रिपीट हुआ है, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है डेरियस या Dara Bahu first, B number option बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए हाइडेस्पस या विस्तता आधुनिक नाम झेलम का युद्ध 326 ईस्वी पूर्व किन किन शासक के मध्य हुआ? तो दोस्तों सिकंदर और पोरस के मध्य, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया 326 ईस्वी पूर्व, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, यहाँ पे देखिए सूची फर्स्ट और सूची सेकंड से संबोधित करना है। यहाँ पे देखिए बिंबी, बिंबिसार, बिंबिसार है ये दोस्तों हर्यक वंश का शासक था। कालाशोक है ये दोस्तों शिशु वंश का शासक था। और बिंदुसार है ये मौर्य वंश का और महापद्मनंद है ये नंद वंश का शासक था। तो इसका एक दो चार तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा।
देखिए दोस्तों, अपन ने है वो चार टॉपिक पढ़े हैं आज भारतीय सभ्यता, संस्कृति एवं समाज के अंदर, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक संस्कृति, जैन धर्म एवं बौद्ध धर्म और महाजनपद काल, ठीक है। ये महामैराथन क्लास है वो अपनी कंप्लीट हो चुकी है। ये अपन इकाई एक के अंदर ये चीजें आती है। कल अपन है वो दूसरी चीजें पढ़ेंगे जिसमें इकाई टू के अंदर जैसे मौर्य एवं गुप्त साम्राज्य एवं गुप्तोत्तर काल है, इसके अंदर देखिए एक दो और तीन चार टॉपिक दे रखे हैं। तो ये चार टॉपिकों के मैं आपको टॉप इंपॉर्टेंट प्रश्न है वो एक साथ ही करवा दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।